हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का magnet brains IIT JEE NEET में। जी हाँ, आज हम functions पार्ट फाइव शुरू करने वाले हैं। अभी तक functions पार्ट फोर तक हमने पढ़ा, अलग अलग functions को, उनके ग्राफ्स को स्टडी किया, वो ग्राफ्स कैसे प्लॉट हो रहे थे या बन रहे थे, और उनके डोमेन और रेंज को वर्कआउट किया। जी हाँ, अभी इससे जस्ट पहले वाले लेक्चर में हमने देखा ट्रिग्नोमेट्रिक functions कैसे बिहेव करते हैं, उनके ग्राफ्स कैसे प्लॉट होते हैं, और एक अप्रॉक्सीमेटेड आइडिया या सेंस डेवलप किया कि देखो इसकी डोमेन और रेंज ऐसे निकल कर आ रही होगी। उसी को आज हम एक्सटेंड करेंगे और आज हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions के बारे में बात करेंगे। मेरी एक स्ट्रॉन्ग सी हिदायत है दैट घबराना मत, क्योंकि ये ट्रिग्नोमेट्रिक functions और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions ये इंडिविजुअल चैप्टर्स हैं आपके सिलेबस में, जिन्हें हम डिटेल में अलग से पढ़ेंगे। मतलब ये चैप्टर्स, ये कंसेप्ट्स, इनके फॉर्मूले, इन पर बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चंस, आइडेंटिटीज़, सब कुछ हम डिटेल में पढ़ेंगे। So don't worry about that. Even ये ग्राफ्स कैसे बन रहे हैं और भी सब कुछ अलग से लेवल पे हम जाकर फिर से डिस्कस करेंगे इन चैप्टर्स के दौरान। बट फिलहाल चूंकि हम चैप्टर पढ़ रहे हैं functions, और functions में आपको ये ट्रिग्नोमेट्रिक functions और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions के बारे में हल्का सा सुपरफिशियल ओवरव्यू दिया गया है, तो मैं बस इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखो यहाँ भी अगर functions के पर्सपेक्टिव से समझें तो इनकी डोमेन और रेंज क्या होती है, ये ग्राफ्स जनरली कैसे बनते होंगे। सो एक सेंस हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। तो again I would again again recommend कि आप कोशिश करिएगा, पेशेंस के साथ इसे समझिएगा, और एनीवे हम लेक्चर्स में प्रॉपरली जब ये चैप्टर शुरू होंगे तब और डिटेल में इन्हीं पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट्स को बेहतरीन तरीके से कॉम्प्रहेंसिवली थरली पढ़ेंगे। सो आगे बढ़ते हैं क्लास, इस लेक्चर को शुरू करते हैं। बट जैसा आप सभी जानते हैं कि Magnet Brains का IIT-JEE मॉड्यूल आपके लिए क्या-क्या चीज़ें लेकर आता है, तो I hope आप जानते होंगे कि आपको हर चैप्टर के सारे टॉपिक्स के सारे वीडियोस प्रॉपरली दिए जाते हैं। जैसा अभी तक आप देखते ही आ रहे होंगे, हमने हर चीज़ डिटेल में पढ़ी है। एंड अपार्ट फ्रॉम that, जब भी एक टॉपिक कंप्लीट होने वाला होता है, जैसे अगर एक टॉपिक मैंने फंक्शन पढ़ाया है, जैसे function part one, part two, part three, part five, जब पूरा फंक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो इस पूरे फंक्शन की आपको डीपीपी प्रोवाइड की जाएगी, जिस डीपीपी के थ्रू ये जो भी सारे कंसेप्ट्स आपको पढ़ाए गए हैं ये सारे आप कंसोलिडेट कर सकते हैं। एनीवे जब मैं functions पढ़ा रहा हूँ उस दौरान भी मैं आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस करवा रहा हूँ और उस दौरान भी हम काफ़ी सारे इलस्ट्रेशंस और एग्जाम्पल्स कर रहे होंगे। So don't worry about that. आज के इस लेक्चर में हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। और जब आपको एक पर्टिकुलर टॉपिक कंप्लीट होने पर डीपीपी मिलती है प्रैक्टिस के लिए, ऑब्वियसली इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डीपीपी होती है या Magnet Brains की वेबसाइट पर जाकर भी आप एक्सेस कर सकते हैं। एंड येस ऑफ कोर्स, वो डीपीपी का भी वीडियो सोल्यूशन आपको Magnet Brains की वेबसाइट पर या हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल सकता है बहुत ईजीली। अपार्ट फ्रॉम that आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स, क्या आपको पता है कि आपको हर चैप्टर वाइज हम ये इंश्योर करते हैं कि by through all the means हम मिनिमम 500 क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करवाएं। अलॉन्ग विद that हम इंश्योर करेंगे कि हम पास्ट ईयर्स के क्वेश्चंस भी करें, यानी jee Maths और जेईई एडवांस के पास्ट ईयर्स के क्वेश्चन सॉल्व करके will actually get the notion कि आपकी एग्जाम कैसी होती है और क्वेश्चंस कैसे आते हैं और इसकी तैयारी के लिए आपको कहाँ तक जाने की ज़रूरत है। And will make you realise कि जो सब हम कुछ पढ़ रहे हैं वहीं से चीज़ें बनती हैं, जैसा कुछ हम पढ़ रहे हैं वही काफ़ी है अगर ठीक से पढ़ा जाए, अगर ठीक से सीखा जाए। आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स, आपके लिए लाइव डाउट क्लेरिफिकेशन सेशंस प्लान किए जाएंगे। तो यहाँ पर ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप देखेंगे तो वहाँ लिखा होगा आस्क मी योर डाउट। उस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे आपको एक लिंक, एक पेज ओपन होगा। उस पेज के थ्रू आप हमें आपके सारे डाउट्स फॉरवर्ड कर सकते हैं। आपके सारे डाउट्स एक्यूमुलेट होने के बाद उन्हें एक लाइव सेशन के थ्रू क्लैरिफाई किया जाएगा। So don't worry about that, आपके डाउट्स भी रिजॉल्व होंगे। एंड येस, प्रोसीडिंग फर्दर, आपकी चैप्टर की परफॉर्मेंस को ट्रैक करने के लिए कि आपको जो भी चैप्टर पढ़ाया जा रहा है उस चैप्टर पे आपका कितना अच्छा तैयारी हो चुका है, आपकी तैयारी कैसी है, उसे भी आप असेस और इवैल्यूएट कर सकते हैं टेस्ट देकर। तो चैप्टर वाइज टेस्ट भी आपके लिए प्लान किए जा रहे हैं, so don't worry about that. And of course आपको वक्त वक्त पर टाइमली हम लोग आकर आपकी सारी परेशानियों के रिजॉल्व ये रेजोल्यूशंस देते रहेंगे। जो भी आपके इश्यूज़ हैं, स्ट्रेस, टाइम, एंजाइटी, जो भी सारी चीज़ें हैं, इन्हें हम टाइमली लाइव आकर एक्नॉलेज और एड्रेस करते रहेंगे। So don't worry about that. And of course सबसे ज़रूरी बात, फाइनली चैप्टर की कंप्लीशन पर चैप्टर का एक वन शॉट रिवीजन भी हम रेडी करेंगे, जिसमें पूरा का पूरा चैप्टर ओवरऑल कंप्लीटली आपको फिर से रिवाइज करवाया जाएगा। इनकेस अगर कुछ छूट भी जाता है आपसे, कुछ मिस हो जाता है इन सारी चीज़ों के दौरान, तो एक और मौका होगा कि आप उस chapter wise one shot revision के थ्रू उस चैप्टर को फिर से एक बार और अच्छे से पढ़ लें, ताकि कोई भी चीज़ मिस हो रही हो तो वो कम से कम इस बार में फाइनली कवर हो जाए। एंड ऑफ कोर्स सबसे ज़रूरी चीज़ स्टूडेंट्स कि आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड की जाएगी and it is all going to happen at free of cost. यानी IIT-JEE के एक्चुअल मॉक्स मेंस और एडवांस के, जिनके थ्रू एक्चुअली आप सेक्शन वाइज अपनी तैयारी को स्ट्रेटेजाइज कर पाएँ, अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रेटेजाइज कर पाएँ कि आपको किस सेक्शन में कितना टाइम डिवोट करना है, आप कहाँ लैक कर रहे हैं, आपको कैसे अपनी तैयारी करनी है और किन सब्जेक्ट्स पे आपको कैसे अपनी प्रिपरेशन करनी है। ये सारी बातें हम करने वाले हैं लेक्चर्स और इन वीडियोज़ या इस पूरे पर्टिकुलर मॉड्यूल या प्रोग्राम के दौरान। चलिए फाइनली फिलहाल अब हम आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आपके सामने एक टेबल है स्टूडेंट्स। बाय the way इस टेबल को देख के घबराना मत, मैं कहूँगा कि इस टेबल से पहले हम कुछ बातें करते हैं। चलिए हम समझने की कोशिश करते हैं कि इन्वर्स फंक्शन बने कैसे होंगे। तो इन्वर्स फंक्शन के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे functions चैप्टर में ही, जब हम टाइप्स ऑफ functions डिस्कस करना शुरू करेंगे। एंड अगर आपको लग रहा है कि functions पार्ट फाइव एंड हो चुका है फंक्शन का, यानी सेट रिलेशन फंक्शन खत्म हो चुका है, तो यकीन करिए अभी तो फंक्शन शुरू हुआ है। अभी तो functions के हम अलग अलग टाइप्स पढ़ेंगे, वैरायटीज़ पढ़ेंगे और काफ़ी कुछ हमें पढ़ना बाकी है। हम ग्राफ्स को स्टडी करेंगे, ट्रांसफॉर्मेशंस ऑफ ग्राफ पढ़ेंगे और डोमेन और रेंज से लेके काफ़ी सारे रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम सॉल्व करेंगे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हम करने वाले हैं आने वाले टाइम में, चिंता मत करिए। फिलहाल हम एक सेंस डेवलप करने की कोशिश करते हैं कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions होते क्या हैं। तो पहले समझिए ट्रिग्नोमेट्रिक functions जो हमने देखा। फॉर एग्जांपल अगर मैं एक थोड़ा सा सेंस डेवलप करवाना चाहूँ तो क्या आपको याद है साइन एक्स का ग्राफ कैसा होता है स्टूडेंट्स? अभी फिलहाल के लिए एक बेसिक सा लेमैन टर्म में मैं आपको आइडिया दूंगा कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions या किसी भी फंक्शन का इनवर्स क्या होता है। हालांकि हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे जब हम टाइप्स ऑफ functions में इनवर्स functions की बातें कर रहे होंगे। तो फिलहाल के लिए इसको ऐसे समझिए स्टूडेंट्स कि मान लो मेरे पास एक सिनेरियो है, है ना, हमारे पास साइन एक्स का एक फंक्शन होता है। तो ऐसा मुझे जहाँ तक याद है साइन एक्स का ग्राफ दिखता है और वो चलता चला जाता है, मतलब इसके बाद भी वो चलता चला जाता है और इसके पहले भी वो आ रहा होता है। मतलब साइन एक्स का ग्राफ मुझे कुछ ऐसा दिख रहा होता है, ऑब्वियसली जीरो होता है, पाई बाई टू ए पाई, ये सारी बातें हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं।
साइन का इनवर्स क्या होगा, मतलब ये जो ग्राफ है स्टूडेंट्स, ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ किसका है? ये ग्राफ है एक फंक्शन का जिसे हम कहते हैं साइन एक्स, और साइन एक्स को हम ऐसे कुछ लिखते हैं। एंड ऑब्वियसली आपका वाई एक्सेस होता है, ये आपका एक्स एक्सेस होता है जहाँ पर चीज़ें हो रही होती हैं, और ये वैल्यूज़ जो रेंज करती हैं वो माइनस वन से वन तक होती हैं, और ये zero, pi by two, pi by three, pi by six, सब कुछ हमारी एक्स पर सारी वैल्यूज़ मौजूद होती हैं। मेरा पॉइंट बड़ा आसान था स्टूडेंट्स कि अगर अगर मैं आपको एक बारीक बेसिक सी टर्मिनोलॉजी समझाऊं कि इनवर्स क्या होता है, तो बस कुछ मत करिए, इसी कर्व को 90 डिग्री से रोटेट कर दीजिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि वही इनवर्स फंक्शन होता है अभी फ़िलहाल आपकी परिभाषा में। समझो, इनवर्स फंक्शन का मतलब होता है, देखो ध्यान से ऐसे समझो, मैं एक अलग केस लेता हूँ, है ना, मैं एक अलग एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। जैसे कि सर ऐसा कुछ है, कैसा कुछ है सर? ऐसा कुछ है कि मान लेते हैं y is equals to let's से लिखा हुआ है x प्लस थ्री, है ना। अब y is equals to x plus three लिखा हुआ है, मतलब y को हम जनरली क्या लिखते हैं क्लास, हम लिखते हैं f x is equals to x plus three. अब अगर मैं इसके पेयर्स बनाना शुरू करूँ, मतलब मैं x की अलग अलग वैल्यूज़ देखना शुरू करूँ, तो x की अलग अलग वैल्यूज़ क्या होंगी स्टूडेंट्स? X की अगर मैं अलग अलग वैल्यूज़ देखना शुरू करूँ, तो जैसे अगर मैं एक वैल्यू लेता हूँ वन, है ना, मैं x की वैल्यू लेता हूँ वन, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी स्टूडेंट्स? ऑब्वियसली फोर। अगर मैं x की वैल्यू लेता हूँ टू, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? फाइव। अगर मैं x की वैल्यू लेता हूँ थ्री, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ऑब्वियसली सिक्स। तो x की अलग अलग वैल्यूज़ के लिए मुझे y की अलग अलग वैल्यूज़ मिल रही हैं। क्या इस फंक्शन को ऐसे ट्रीट किया जा सकता है सर कि y की अलग अलग वैल्यूज़ के लिए x की अलग अलग वैल्यूज़ मिले, मतलब मैं y की वैल्यूज़ फीड करूँ और x की वैल्यूज़ मिलने लग जाए? आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे हैं? अभी तक मैं क्या कर रहा हूँ, मैं x को एज एन इनपुट ट्रीट कर रहा हूँ और वो वैल्यू रखने के बाद y as an output generate हो रहा है। क्या मैं इस प्रोसेस को रिवर्स कर सकता हूँ? रिवर्स करने का मतलब है क्लास, क्या हम इसको उल्टा कर सकते हैं? उल्टा करने का सवाल इसलिए पूछा जा रहा है कि सर क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं थ्री को इधर लाया तो ये हो जाएगा y minus three is equal to x. मतलब अब जब आपने प्रोसेस को इन्वर्स कर दिया तो आपने ये बोला सर कि अब आप y की वैल्यूज़ रखिए और आपकी x की वैल्यू जनरेट होना शुरू हो जाएगी। मतलब आप y की वैल्यूज ट्राई करो और x की वैल्यू हो जाएगी। जैसे अगर मैं y की वैल्यू फोर रखता हूँ तो four minus three one, x की वैल्यू। अगर मैं y की वैल्यू फाइव रखता हूँ तो five minus three two, x की वैल्यू। अगर मैं y की वैल्यू सिक्स रखता हूँ तो six minus three is again x। यानी हमारा फंक्शन अब रिवर्स हो चुका है। रिवर्स हो चुका है मतलब इस केस में अब इस फंक्शन को मैं कैसे लिखूंगा क्लास? रिवर्स फंक्शन करते वक्त एक बड़ी बेसिक सी बात होती है जो भैया आप याद रखिए। हालांकि आने वाले कुछ लेक्चर्स के दौरान मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, बट फिलहाल बस इसे इतना समझ लीजिए कि आप एक्स को लिख सकते हो, अब यहाँ पर एक्स को लिख सकते हो आप एफ इनवर्स एक्स, और आप वाई को रिप्लेस कर देते हो एक्स से और ये बन जाता है एक्स माइनस थ्री। यानी ये जो फंक्शन है आपका एक्स माइनस थ्री, ये y is equals to x plus three का इनवर्स फंक्शन है। यानी आपका जो ओरिजिनल फंक्शन था वो था x प्लस थ्री और इसका रिवर्स फंक्शन होता है, इसका इनवर्स फंक्शन होता है x माइनस थ्री। इसका ये मतलब है कि जब जब आप ये वाली वैल्यूज़ रखेंगे तब आपको ये वाली वैल्यूज़ यहाँ मिलेंगी। आई होप मैं जो बातें कहना चाह रहा हूँ वो थोड़ी बहुत डाइजेस्ट हो रही है। इन शॉर्ट मैं आपको एक बड़ी आसान सी बात कहना चाह रहा हूँ क्लास कि आप एक्स को वाई से और वाई को एक्स से रिप्लेस कर दे रहे हैं। जो सारी चीज़ें एक्स एक्सिस पे होती हैं वो अब वाई एक्सिस पे हो रही है। यानी मैं ऐसा कहना चाह रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझिए, अगर मैं एफ ऑफ एक्स का ग्राफ प्लॉट करूँ स्टूडेंट्स, अगर मैं एफ ऑफ एक्स का ग्राफ प्लॉट करूँ और कुछ रैंडम वैल्यूज़ लेने की कोशिश करूँ तो ये आपका होता है स्टूडेंट्स एक्स और ये होता है आपका एफ ऑफ एक्स जिसे आप कहते हैं वाई, है ना। तो अगर मैं एफ ऑफ एक्स पे वन ले रहा था, मतलब एक्स पे मैं वन ले रहा था, अगर एक्स की वैल्यू हम वन ले रहे थे स्टूडेंट्स, है ना, तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही थी क्लास, फोर आ रही थी। ये कुछ ऐसा पॉइंट था, है ना। अगर मैं एक्स की वैल्यू टू ले रहा था, अगर मैं एक्स की वैल्यू टू ले रहा था तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही थी ऑब्वियसली फाइव। अगर मैं एक्स की वैल्यू थ्री ले रहा था स्टूडेंट्स तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही थी सिक्स। तो ये ग्राफ कुछ ऐसा सा बन रहा था। इन लाइंस को कनेक्ट करिए, ऑब्वियसली एक स्ट्रेट लाइन है तो ग्राफ कुछ ऐसा सा बनेगा। लेकिन अगर मैं इसका इन्वर्स प्लॉट करूँ, अगर मैं एफ इनवर्स एक्स प्लॉट करने की कोशिश करूँ तो कैसा बनेगा स्टूडेंट्स। एफ इनवर्स एक्स में अब आपका ये है, ये तो एक्स ही रहेगा। आपने ऑब्वियसली क्या किया, आपने वाई को एक्स से रिप्लेस कर दिया है, तो ये तो एक्स तो एक्स ही रहेगा, मतलब ये एक्स वो ओरिजिनल एक्स नहीं है, ये एक्स एक्चुअली अब वाई है, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो। और अब जो आपका वाई हुआ करता था वो वाई नहीं है, अब आपका जो वाई है वो है एफ इनवर्स एक्स। मतलब to be very honest, to be more frank, to be more open, I am trying to say कि ये जो है अभी एक्चुअली वाई है, रियलिटी में वो वाई है जो वहाँ वाई हुआ करता था और ये वो एक्स है जो यहाँ एक्स हुआ करता था। आपने दोनों को इंटरचेंज कर दिया है। That's all about f inverse x. मतलब एफ इनवर्स एक्स किसी फंक्शन का इनवर्स कुछ नहीं होता है, आप एक्स और वाई को बस इंटरचेंज कर देते हैं। और जैसे ही आपने ऐसा किया तो सोच के देखिए, अब फिर से हम ट्राई करते हैं। अगर यहाँ पर मैंने एक्स की वैल्यू, यहाँ पर अगर एक्स की वैल्यू मैंने फोर ट्राई की होती, सोच के देखो स्टूडेंट्स, अगर मैंने एक्स की वैल्यू फोर ट्राई की होती, मतलब एक्स की वैल्यू फोर यहाँ कहीं होती, जैसे ही मैं एक्स की वैल्यू फोर ट्राई करता तो वाई की वैल्यू कितनी आती class one. I hope you are getting my point. तो वाई की वैल्यू कितनी आती वन, यानी ग्राफ मुझे यहाँ कहीं कुछ दिख रहा होता। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, जैसे ही मैंने एक्स की वैल्यू फाइव ट्राई की होती तो वाई की वैल्यू कितनी आती स्टूडेंट्स, फाइव ट्राई करता तो फाइव माइनस थ्री टू, यानी कितना हो जाता है ये। अगर मैंने एक्स की वैल्यू फाइव ट्राई की होती तो वाई की वैल्यू कितनी होती स्टूडेंट्स टू, वो कहीं यहाँ कहीं होता। थोड़ा सा मैंने ऊपर बना दिया, बस एक रैंडम सा थॉट में देना चाह रहा हूँ कि इन्वर्स फंक्शन दिखते कैसे हैं, होते कैसे हैं, चीज़ें क्या बदल जाती हैं। अगर मैंने x की वैल्यू सिक्स ट्राई की होती, अगर मैंने x की वैल्यू सिक्स ट्राई की होती तो f इनवर्स x की वैल्यू कितनी आती, सिक्स माइनस थ्री थ्री। तो अगर x की वैल्यू आप सिक्स ट्राई करते क्लास तो f इनवर्स x की वैल्यू आती थ्री, और ये ग्राफ कुछ ऐसा सा बन रहा होता। पहली बात तो ये कि आपको इस ग्राफ में और इस ग्राफ में फ़र्क समझ आ रहा है। इन दोनों ग्राफ में फ़र्क ये है कि ये दोनों ग्राफ ओरिजिन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिकल हैं। मतलब ये ग्राफ और ये जो ग्राफ है ना, ये दोनों ग्राफ ऐसे हैं। मतलब ये ग्राफ जो है ये ये ऑरेंज वाला है, ये एफ ऑफ एक्स है, और ये जो येलो वाला ग्राफ है ये है एफ इनवर्स एक्स। ये ग्राफ जो है ये है एफ इनवर्स एक्स। तो हमेशा आप ये बात याद रखिएगा कि जब आप किसी फंक्शन का और उसके इनवर्स का ग्राफ प्लॉट करेंगे तो वो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिकल होंगे। मतलब एग्जैक्ट मैंने वैसा नहीं बनाया, बट ये जहाँ यहाँ से जितना दूर है ना, यहाँ भी उतना ही दूर होगा। मतलब वो एग्जैक्ट मैंने उतना बनाया नहीं है, बट आई होप मेरा पॉइंट समझ आ रहा है। इनवर्स फंक्शन के ग्राफ को लेकर मैं समझाना ये चाह रहा हूँ कि चीज़ें ज़्यादा बदलती नहीं है, बस इतनी सी चीज़ होती है कि एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बन जाता है और वाई एक्सिस एक्स एक्सिस बन जाता है। To be very honest, x axis वहीं रहता है, वाई एक्सिस वहीं रहता है, बट जो आपका वाई है वो एक्स बन जाता है और जो आपका एक्स है वो वाई बन जाता है, यानी उसे अब हम एफ इनवर्स एक्स लिखना शुरू कर देते हैं।
यही बात हम साइन इनवर्स एक्स में लिखना शुरू करेंगे। अब साइन इनवर्स एक्स होता क्या है उसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसे समझो स्टूडेंट्स कि मान लो हमारे पास ये फंक्शन है, कौन सा फंक्शन है क्लास? हमारे पास साइन इनवर्स एक्स फंक्शन बनाने की एक जद्दोजहद शुरू हुई है कि साइन इनवर्स एक्स हम बनाएंगे कैसे। तो देखो हमारे लिए साइन एक्स कैसा होता है क्लास? साइन एक्स बड़ा इंटरेस्टिंग सा फंक्शन होता है जिसमें हम कहते हैं सर कि सर अगर आप एक्स की वैल्यू, अगर आप एक्स की वैल्यू जीरो रखते हो तो एफ ऑफ एक्स कितना आता है स्टूडेंट्स? एफ ऑफ एक्स को मैं थोड़ी देर के लिए वाई लिख देता हूँ, चलो एफ ऑफ एक्स ही लिख देते हैं, है ना। तो एफ ऑफ एक्स कितना आता है क्लास? जीरो। सर अगर आप इसकी जगह थर्टी डिग्री रखते तो ये आता वन बाई टू। सर अगर आप यहाँ पे फोर्टी फाइव डिग्रीज रखते तो ये आता one by under root two, है ना। अगर आप इसकी जगह सिक्सटी डिग्री रखते तो वो कितना आता है स्टूडेंट्स? वो आता under root three by two. और सर अगर आप यहाँ पे नाइन्टी डिग्रीज रखते तो वो कितना आता भाई? वो आता सर वन। लेकिन मैं कह रहा हूँ मैं इसका इन्वर्स डिफाइन करना चाह रहा हूँ। इन्वर्स का मतलब होता है सर अभी हम ये पास कर रहे थे तो ये आ रहा था, इन्वर्स में अब आप ये पास करेंगे और आप चाहेंगे कि ये आपको मिले, उल्टा प्रोसेस। बड़ी आसान सी बात है क्लास। आई होप ये सेंस अब आपको डेवलप हो रहा है कि इन्वर्स फंक्शन क्या होते हैं। तो साइन इन्वर्स फंक्शन का मतलब क्या होगा? आप अगर, अगर मुझे ऐसा कुछ दिख रहा है, मुझे क्या दिख रहा है, ये y के इक्वल है, तो मैं यहाँ लिखूंगा, क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा सबसे पहले x is equal to sine inverse of y। मतलब मैंने क्या किया, मान लो थोड़ी देर के लिए कि y is equal to sine x था, तो मैंने क्या किया, साइन का इधर दोनों तरफ इन्वर्स लिया तो ये हो गया sine inverse y, sine inverse और साइन एक्स, है ना। तो मुझे क्या मिल रहा है, x is equal to sine inverse y। मतलब साइन इनवर्स का मतलब वन अपॉन साइन वाई नहीं है, ये साइन वाई की पावर माइनस वन नहीं है, है ना। ये क्या, क्या लिखा हुआ है क्लास कि मैं y की वो सारी वैल्यूज ढूंढ रहा हूँ, मैं y की वो सारी वैल्यूज ढूंढ रहा हूँ जिनका साइन मतलब वो थीटा, जिनका थीटा ये वैल्यूज होती होंगी। क्या आपको मेरा लाइन, मेरा पॉइंट समझ आ रहा है? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं वो सारी वैल्यूज़ का थीटा ढूंढ रहा हूँ जिनका साइन, जिन वैल्यूज़ का साइन लेने पे मुझे कुछ एक थीटा मिलता था। मैं और डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ। इस बार अब हमने इनपुट चेंज कर दिया, अब हमारा इनपुट है y, लेकिन मैं क्या करता हूँ, जब भी मैं इनवर्स लिखता हूँ तो हमारी प्रोसेस ये होती है स्टूडेंट्स कि हम y को x से और x को y से रिप्लेस करते हैं। तो जब y को x से रिप्लेस किया तो ये हो जाएगा student sine inverse of x, और x को y से रिप्लेस कर देते हैं तो ये हो जाएगा y, जिसे मैं और स्पेसिफिकली लिख सकता हूँ f इनवर्स ऑफ x, और इसे मैं क्या लिखूंगा, साइन इनवर्स ऑफ x। इस बार ये x हमारा एंगल नहीं है स्टूडेंट्स, इस बार x वो वैल्यू है जो लिखने पर आ रही थी, और जो f इनवर्स x है या जो y है ये वो वैल्यू नहीं है, इस बार वो एंगल है, मतलब उल्टा हो जाएगा y x से और x y से। बस इसी का मतलब होता है f इनवर्स x, मतलब इनवर्स फंक्शन क्या होता है वो मैं सेंस डेवलप करना चाह रहा हूँ, तो समझिएगा। ऑल्दो इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे अलग तरीके से, अभी मैं बस बहुत बारीकी में नहीं जाना चाह रहा हूँ, बस एक सुपरफिशियल ओवरव्यू देना चाह रहा था स्किप करते हुए चीज़ें कि मैं बता दूँ अभी आपको कि इन्वर्स क्या होता है मोटा मोटा, ताकि अभी का जो हम पढ़ना चाह रहे हैं वो हम समझ लें। हालांकि जब हम इन्वर्स फंक्शन पढ़ेंगे तब मैं और डिटेल में समझाऊंगा कि functions क्या होते हैं, इन्वर्स कैसे निकालते हैं, क्या प्रोसेस होती है और क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, हर चीज़ हम डिटेल में पढ़ेंगे। So don't worry about that. फिलहाल के लिए हम ट्रिग्नोमेट्री के इन्वर्स फंक्शन समझना चाह रहे हैं तो उसके लिए जितना ज़रूरी है बस वो मैं सेंस आपको देना चाह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर अब आप अगर आप x की बात करें तो अब सर जो x होगा वो x हमारा एंगल नहीं है, अब x वैल्यू है, और जो f इनवर्स x आया है या इसका ये जो y है वो वो एंगल है। यानी अब अगर आप x की बात करें और अगर आप f इनवर्स x की बात करें यानी अगर आप अब y की बात करें, यहाँ पर जो एफ एक्स था वो ये y था, बट ये जो y है ये अलग है। मतलब x में अब आप वैल्यूज़ रखेंगे, मतलब सर जो अलग अलग वैल्यूज़ आती थी, क्या आती थी, zero, one by two, one by root two, root three by two और वन। तो सर साइन इनवर्स ज़ीरो का मतलब है कि साइन का वो एंगल जहाँ पे x जो होता है वो ज़ीरो होता है, मतलब जो वैल्यू लेने पर जिसका साइन ज़ीरो होता है। तो किस एंगल का साइन ज़ीरो होता है सर? सर ज़ीरो डिग्री एंगल का साइन ज़ीरो होता है। तो मैं कहूँगा कि साइन इनवर्स ज़ीरो ज़ीरो होता है। आई होप आपको समझ आ रहा है। मैं और एक एग्जाम्पल लेता हूँ। साइन इनवर्स वन बाई टू का मतलब है कि सर वो एंगल जिसका साइन वन बाई टू होता है। आपको ये बातें डाइजेस्ट हो रही है, मतलब मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर sine inverse of one by two, है ना। तो sine inverse of one by two मतलब मैं एक ऐसा एंगल ढूंढ रहा हूँ जिसका sine ratio one by two होता है, तो वो मैं कहूँगा सर थर्टी डिग्री होता है। तो इस बार ये वैल्यू होगी थर्टी। मतलब इसको कैसे लिखूंगा, अगर एक मोटा मोटा तो मैं आइडिया देना चाहूँ तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा कि sine inverse, sine inverse, sine inverse of one by two, है ना। और ये कितना होगा स्टूडेंट्स, ये होगा थर्टी डिग्री। तो यहाँ पे चीज़ें कुछ ऐसी हो जाएंगी, मतलब यहाँ पे मैं लगाऊंगा इनवर्स, है ना, sine inverse of one by two, कुछ ऐसा सा। क्या आपको सेंस डेवलप हो रहा है कि इनवर्स फंक्शन कैसे बनते हैं? इनवर्स फंक्शन में आप y की वैल्यू एज एन इनपुट पास करते हो और x की वैल्यू एज एन आउटपुट मिलती है, बट आप लिखते हो ना x और y ही हो। समझ पा रहे हो मेरी बात? जैसे अगर मैं यहाँ लिखूँ तो वन बाई रूट टू कहाँ मिलेगा sir? Sine inverse one by root two मतलब क्या सर? वो साइन रेशियो जिसकी value one by root two होती है, तो मेरे ख्याल से वो होती है ऑब्वियसली फोर्टी फाइव डिग्री, है ना। तो चीज़ें ऐसे होती चली जाएंगी। अब आप बात समझो क्लास, जब ये ग्राफ बनाते थे, अगर मैं ये ग्राफ प्लॉट करता तो ये ग्राफ कैसा बनता था क्लास? सर जीरो पे जीरो, थर्टी पे वन बाई टू और ऐसे करते करते नाइन्टी तक वन बाई टू आ जाता, नाइन्टी तक वन हो जाता, ये कुछ ऐसा बनता अगर मैं जीरो से नाइन्टी डिग्री तक ग्राफ बनाता, ये साइन का ग्राफ होता। लेकिन इस बार ग्राफ कैसा बनेगा स्टूडेंट, ज़रा ध्यान से सुनिए। इस बार जब हम ग्राफ बनाएंगे तो समझो, इस बार जब ग्राफ बनेगा तो क्या होगा, अभी देखो, अभी एक्स एक्सिस पे हमने कौन सी वैल्यूज़ ली थी, अभी एक्स एक्सिस पे हमने एंगल लिया था और वाई एक्सिस पे वैल्यू ली थी, बट इस बार एक्स एक्सिस पे वैल्यूज़ होंगी और वाई एक्सिस पे एंगल होगा। क्या आपको ये बात समझ आ रही है कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कैसे इंटरचेंज हो जाते हैं जब आप इनवर्स फंक्शन लेना शुरू करते हैं? तो इनवर्स फंक्शन में क्या होगा वो समझो स्टूडेंट्स। इस बार जब आप साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करेंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैं फाइनली उस पार्ट पे आ गया हूँ जहाँ पे अब हम इस चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, हम इनवर्स फंक्शन को प्लॉट करना शुरू करने वाले हैं। तो बहुत ध्यान से सुनिए क्लास, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर ये आपका y है, y जिसे आप कहते हैं f इनवर्स x या फिर जिसे आप कह रहे हैं साइन इनवर्स ऑफ x, और ये है हमारा x, तो इस बार x डिग्री नहीं है, थीटा नहीं है, एंगल नहीं है, इस बार जो x है वो वैल्यूज़ हैं और जो साइन इनवर्स x है वो हमारा एंगल है। मतलब यहाँ पे y एक्सिस पे आपके एंगल आएंगे। एंगल क्या होते हैं स्टूडेंट, ज़रा ध्यान से सुनिए, ज़ीरो, फिर क्या होता है थर्टी, फिर क्या होता है, और मैं थोड़ा और इसको बनाता चला जाता हूँ, ज़ीरो के बाद थर्टी, थर्टी के बाद क्या ले लेते हैं, लेट्स से सिक्सटी, सिक्सटी के बाद क्या होता होगा कहीं ना कहीं नाइन्टी, है ना। एक मोटा मोटा मैं अप्रॉक्सीमेटेड व्यू देना चाह रहा हूँ आपको, और घबराना मत, चीज़ें बदलती चली जाएंगी। सिमिलरली इधर क्या होगा, यहाँ कहीं होगा सर माइनस थर्टी, यहाँ कहीं क्या होगा सर माइनस सिक्सटी, और यहाँ कहीं क्या होगा सर माइनस नाइन्टी। चीज़ें और चलती चली जाएंगी, एंगल्स और मिलते जाएंगे, यहाँ भी एंगल्स मिलते जाएंगे, और ऑब्वियसली वैल्यूज़ तो माइनस वन से वन के बीच ही होती है ना, मतलब साइन थीटा की हमको वैल्यू पता है स्टूडेंट्स, तो साइन थीटा की वैल्यू हमें पता है कहाँ से कहाँ तक होती है, माइनस वन से वन तक। I hope आपको ये बात याद है। ऑब्वियसली बीच में क्या आता है, minus one by two, one by two, zero, one by root two, one by root two, root three by two, root three by two, तो ऐसी कहानी चलती चली जाएगी, पर मोटा मोटा कुछ ऐसा दिखता है। अब मैं कहना चाह रहा हूँ कि नाइन्टी के नीचे भी वैल्यूज़ होती हैं और इधर भी वैल्यूज़ होती हैं, मतलब मैं अप्रॉक्सीमेटेड आइडिया देना चाह रहा हूँ कि साइन का जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है क्लास, कुछ ऐसा। साइन का ग्राफ कुछ ऐसा सा होता है। और अगर इसको मैं थोड़ा और प्रिसाइजली बनाना चाहूँ तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ स्टूडेंट्स कि साइन का ग्राफ एक अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं माइनस नाइन्टी से नाइन्टी के बीच देखूँ, अगर मैं माइनस नाइन्टी डिग्री से नाइन्टी डिग्री के बीच में देखूँ तो कैसा बनता है क्लास, ये माइनस पाई बाई टू, ये पाई बाई टू, तो साइन का ग्राफ सर कुछ ऐसा सा बनता है। आपको याद आ रहा है नाइन्टी डिग्री और माइनस नाइन्टी डिग्री के बीच में। तो सर यहाँ पे कैसा बनेगा, मैं एक अप्रॉक्सीमेटेड आइडिया, एक अप्रॉक्सीमेटेड सेंस डेवलप करवाना चाह रहा हूँ कि देखो ऐसे आप सोच सकते हो। मुझे एक बात पता है कि पॉइंट क्या होता है सर, साइन जीरो जीरो होता है, मतलब जीरो डिग्री पे साइन की वैल्यू जीरो होती है, तो sine inverse of zero zero होगा। क्या ये बात समझ आई सर? एक और बात कि सर साइन का जो नाइन्टी डिग्री होता है वो वन होता है, तो एक पॉइंट यहाँ पे मिलेगा, और सर साइन का जो माइनस नाइन्टी डिग्री होता है वो माइनस वन होता है, वो एक पॉइंट यहाँ मिलेगा। क्या आपको बात समझ आई? क्या आपको ये समझ आ रहा है जो मैं कहना चाह रहा हूँ? तो कहना है इसे इस बेसिस पे अगर मैं ग्राफ प्लॉट करना चाहूँ तो सर शायद ग्राफ कुछ ऐसा सा, कुछ ऐसा सा बन जाए, not exactly like this but somewhat like this. Are you sure ये ऐसे ही बनेगा? एवरीवन देखो ज़रा ध्यान से। अब मैं आता हूँ फाइनली साइन इनवर्स एक्स के ग्राफ की तरफ और तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूँ कि चीज़ें ऐसी क्यों नहीं बनेंगी। क्योंकि सर ये जो ग्राफ था ये तो फिर साइन एक्स के ग्राफ हो गया ना, और ये ओरिजिन के रिस्पेक्ट में मिरर इमेज कहाँ हुई? आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो सर ओरिजिन के रिस्पेक्ट में अगर मुझे मिरर इमेज चाहिए तो वो तो ऐसी होगी ना, क्योंकि इनवर्स फंक्शन में, इनवर्स फंक्शन में क्या होता है स्टूडेंट्स, इनवर्स फंक्शन में हमें क्या मिलती है, मिरर इमेज। किसके रिस्पेक्ट में? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, मतलब ओरिजिन के रिस्पेक्ट में वो सिमेट्रिकल होते हैं। यानी अगर ये ग्राफ ऐसा बन रहा है तो वो ग्राफ कैसा बनेगा स्टूडेंट्स, वो ग्राफ कुछ ऐसा, I am not able to draw it very properly क्योंकि इसको हमें ओरिजिन से पास करवाना है। ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, मतलब ऐसा नहीं बनेगा, आप समझो ये ग्राफ ऐसा नहीं बनेगा। अगर वो ग्राफ जो बना रहे होते वो साइन का ग्राफ होता है स्टूडेंट, वो कैसा होता, वो कुछ ऐसा होता। और देखो वो साइन का ग्राफ और साइन इनवर्स का ग्राफ ओरिजिन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिकल होता। देखो आप ओरिजिन के रिस्पेक्ट में एब्सोल्युटली सिमेट्रिकल होता, y is equals to x के रिस्पेक्ट में ये मिरर इमेज होती। मतलब ये बातें अभी आपके लिए इतनी काम की नहीं है, जो बातें मैं कह रहा हूँ वो भले ही ना समझ आए तो भी चलेगा, बस इतना समझ लीजिए स्टूडेंट्स कि बस इतना समझ लीजिए कि मुझे इतना पता हो सबसे खास और सबसे ज़रूरी बात कि साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ साइन एक्स से कैसे बनता है, एक छोटा सा आइडिया डेवलप करवाना चाह रहा हूँ। ऑल्दो ये कैसे बनते हैं, इन्हें कैसे क्रिएट किया जाता है, हम डिटेल में ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ्स में डिस्कस करेंगे, don't worry about that. But फिलहाल एक मोटा मोटा मैं आइडिया देना चाह रहा हूँ कि साइन इनवर्स एक्स अप्रॉक्सीमेटली ऐसा बनेगा। सर साइन एक्स का ग्राफ तो साइक्लिक होता है, मतलब सर वो ग्राफ तो फिर आगे भी बनता है और पीछे भी बनता है, तो सर इसको भी तो आप ऐसा बनाओ, इसको भी तो आगे लेके जाओ और इसको भी तो नीचे लेके जाओ, आपने ऐसा क्यों नहीं किया? क्या कोई गेस कर सकता है कि इसको मैंने 90 डिग्री से आगे क्यों नहीं बढ़ाया और माइनस नाइन्टी से नीचे क्यों नहीं लेके गया? कोई भी शख्स सोचो क्लास, क्या हमने एक डेफिनेशन पढ़ी है कि सर functions को क्रॉस चेक करने का एक तरीका होता है? सर functions को क्रॉस चेक करने का एक तरीका होता है। सर functions को क्रॉस चेक करने का तरीका ये होता है कि अगर फंक्शन मुझे चेक करना है कि वो रिलेशन फंक्शन है या नहीं उसके ग्राफ को देखकर, तो मैं हमेशा वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करूंगा और वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करने पर अगर वो लाइन उस ग्राफ को एक से ज़्यादा पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही होगी तो मैं कहूँगा कि सर वो फिर फंक्शन फंक्शन नहीं है, वो सिर्फ एक रिलेशन है। तो इनवर्स फंक्शन जब आप बना रहे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक functions के, तो वो फंक्शन की डेफिनेशन को वायलेट करने लग जाएंगे अगर उनके ग्राफ को मैंने रिस्ट्रिक्ट नहीं किया। और उनके ग्राफ को रिस्ट्रिक्ट करने का मतलब है उनके डोमेन को रिस्ट्रिक्ट करना, उनकी रेंज को रिस्ट्रिक्ट करना। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? मतलब मैं कहूँगा कि सर मैं इधर इसको माइनस पाई बाई टू से नीचे नहीं बनाऊंगा क्योंकि उसके बाद तो वो रिपीट हो जाएगा, और इसको पाई बाई टू से ऊपर नहीं बनाएंगे वरना उसके बाद फिर वो रिपीट हो जाएगा, फिर वो एक एक्स की वैल्यू के लिए वाई की दो वैल्यू मिलनी पड़ेगी। और यही तो फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन है। फंक्शन की डेफिनेशन याद करिए स्टूडेंट्स की एक्स की हर वैल्यू के लिए वाई की एक यूनिक वैल्यू होती है, बट एक्स की यहाँ पर एक वैल्यू के लिए मुझे वाई की ये ये सब वैल्यूज मिल रही हैं। तो मैं कहूँगा कि सर इसके ग्राफ को रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, इसके ग्राफ को रोकना पड़ेगा, और इसके ग्राफ को रोकने के लिए मुझे कुछ ना कुछ कंस्ट्रेंट्स लगाने पड़ेंगे। पहला कंस्ट्रेंट ये कि मैं इसको माइनस नाइन्टी से नीचे नहीं लाऊंगा, दूसरा कंस्ट्रेंट ये कि मैं इसको प्लस नाइन्टी से ऊपर नहीं ले जाऊंगा। ऑल्दो साइन एक पीरियोडिक फंक्शन है, इनवर्स फंक्शन पीरियोडिक नहीं हो सकते। वो अब ऐसे आगे आगे थोड़ी जाएगा, वो तो वन पे रुक गया ना, क्योंकि वैल्यू है ये, एंगल नहीं है इस बार, और यहाँ पे एंगल है तो एंगल होते थे सर, बट वो नहीं ले सकते वरना फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन हो जाएगा। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? ऑल्दो मैं डिटेल में समझाऊंगा आने वाले लेक्चर्स में कि बाइजेक्टिव क्या होता है, सब्जेक्टिव क्या होता है, इंजेक्टिव क्या होता है, ये क्यों ऐसा हो रहा है, और हम डिटेल में पढ़ेंगे। अभी फिलहाल एक बस एक अप्रॉक्सीमेटेड ओवरव्यू देना चाह रहा हूँ कि साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ कुछ ऐसा बनता है। और जैसे ही स्टूडेंट्स आप साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ ऐसा बनते हुए देख पा रहे हैं, क्या आप प्रेडिक्ट कर पा रहे हो कि मैं वाई एक्सिस पे माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी तक जा रहा हूँ और एक्स एक्सिस पे माइनस वन से प्लस वन तक जा रहा हूँ। यानी अगर मुझसे कोई पूछता कि सर साइन एक्स फंक्शन का डोमेन क्या होता है, तो स्टूडेंट्स हम साइन एक्स का डोमेन, साइन इनवर्स एक्स का डोमेन क्या कहेंगे? हम कहेंगे डोमेन यानी क्या, एक्स एक्सिस, मतलब सर माइनस वन से वन तक जा पा रहे हो तो डोमेन को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट डू यू रिमेंबर जो कहानी साइन एक्स में रेंज की हुआ करती थी वो कहानी अब डोमेन की हो रही है। ऑब्वियसली होगी सर, क्योंकि ये इनवर्स फंक्शन है, आपने वाई को एक्स से और एक्स को वाई से इंटरचेंज किया है, और अगर ऐसा हो रहा है तो जो साइन एक्स का रेंज हुआ करता था वो साइन इनवर्स एक्स का डोमेन होगा ऑब्वियसली। बट क्या ऐसी बात रेंज के लिए भी ट्रू होगी? यानी सर जो साइन एक्स का डोमेन हुआ करता था क्या वो साइन इनवर्स एक्स की रेंज हो जाएगी? हमने जस्ट अभी डिस्कस किया कि उस बात को कहने में थोड़ी प्रॉब्लम है।
क्या आप गेस कर सकते हो उस बात को कहने में क्या प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स? सर प्रॉब्लम बड़ी आसान सी है कि अगर मैं पूरी की पूरी रेंज ले लेता, मतलब सारे एंगल ले लेता, तो फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन हो जाता, क्योंकि वो एक से ज़्यादा पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा था। तो इसलिए मुझे इसकी रेंज को रिस्ट्रिक्ट करना पड़ा और इसकी रेंज मैंने सारे एंगल्स नहीं लिए, मैंने लिया माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, मतलब मैंने वो जोन ढूंढा, मैंने वो जोन ढूंढा जहाँ पे ये बहुत यूनिकली बिहेव कर रहा था। तो ये uniquely minus pi by two से पाई बाई टू यहाँ पे बिहेव कर रहा था, एंड दैट्स वाई मैंने इसकी रेंज को रिस्ट्रिक्ट किया, इसकी रेंज को हमने रोका, और रेंज को जब रोका तो फाइनली ये वैल्यू आती है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। हम सारे एंगल्स नहीं ले सकते। क्या आपको ये रीज़न समझ आ रहा है स्टूडेंट्स कि सारे एंगल लेने में प्रॉब्लम क्या है? तो इसीलिए साइन में जहाँ डोमेन सारे एंगल्स हो सकते थे, तो साइन इनवर्स एक्स की रेंज में हम सारे एंगल्स नहीं ले पाएंगे। हम कुछ एक रिस्ट्रिक्टेड सेगमेंट को ही देखेंगे जहाँ पर साइन का बिहेवियर यूनिक होता है, वरना वो रिपीट होने लगता तो गड़बड़ हो जाती। क्या आपको ये बात समझ आई? चलिए, अगर साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ ऐसा बनता है तो क्या आप थोड़ा अपनी इमेजिनेशन से cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, cosec inverse x और कॉसेक इनवर्स एक्स इमेजिन कर सकते हैं? जी हाँ, आज हम वही शुरुआत करने वाले हैं और वही चीज़ें पढ़ने वाले हैं, और फिर हम कुछ क्वेश्चंस ट्राई करेंगे। तो फिलहाल के लिए पहले इस, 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 इस इलस्ट्रेशन के थ्रू बाकी सारे functions के ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करिए स्टूडेंट्स, जल्दी से। आई होप आपने वीडियो पॉज करके साइन इनवर्स एक्स के अलावा जितने भी सारे अब बच रहे हैं उनका थोड़ा विजुअलाइजेशन या इमेजिनेशन करने की कोशिश की। अगर नहीं की तो हम साथ में ट्राई करेंगे। तो ध्यान से सुनिए स्टूडेंट्स, मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको कि सोच के देखो क्या इसी बेसिस पे अब हम कॉस इनवर्स एक्स और ये सब भी प्लॉट कर सकते हैं। पहले हम थोड़ा सा इस टेबल को स्टडी करते हैं, इस टेबल को समझने की कोशिश करो और देखना क्लास के इस टेबल में वो क्या क्या चीज़ें कर रहा है। देखो साइन इनवर्स एक्स, जो साइन एक्स का रेंज हुआ करता था वो यहाँ डोमेन है माइनस वन से वन, और साइन एक्स की रेंज, साइन एक्स का जो डोमेन होता था माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, इस बार मैंने वो रेंज में कन्वर्ट किया है, लेकिन कुछ एंगल्स को रिस्ट्रिक्ट करके या रादर बहुत सारे एंगल्स को हैम्पर करके, और मैंने एक स्पेसिफिक सेक्शन में उसे देखने की कोशिश की है। तो मैंने बस माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू रखा। सेम कहानी कॉस इनवर्स, टेन इनवर्स और इनके लिए भी हम करेंगे। कैसे, चलिए शुरुआत करते हैं। पहले कॉस इनवर्स एक्स समझते हैं क्लास। कॉस इनवर्स एक्स को समझने के लिए ध्यान से देखिए, अगेन सेम कहानी, इस बार जल्दी से समझेंगे और फटाफट कॉस इनवर्स एक्स को वर्कआउट करेंगे। पहले हम कॉस एक्स देखते हैं स्टूडेंट्स। मैं कॉस एक्स का वो डोमेन, वो सेक्शन ढूंढना चाह रहा हूँ जहाँ पर वो यूनिकली बिहेव करता है। तो सर कॉस का ग्राफ मुझे कुछ पता है, ऐसा कुछ होता है। सर मुझे कुछ कुछ तो दिख रहा है। क्या क्या दिख रहा है स्टूडेंट्स? मुझे ये दिख रहा है स्टूडेंट्स कि मैं सर ऐसा कहूँ कि सर अगर मैंने कॉस को यहाँ से देखना शुरू किया होता और मैंने उसे यहाँ तक देखा होता तो सर मुझे माइनस वन तक और वन तक सारी चीज़ें मिल गई होती, और वो मिलती सर मुझे ज़ीरो से पाई के बीच। तो वापस क्या मैं कॉस इनवर्स एक्स प्लॉट कर सकता हूँ students? I think cos inverse x अब प्लॉट करना मुश्किल नहीं है, क्योंकि कॉस इनवर्स एक्स के लिए मैं क्या करूँगा क्लास, मैं अब जब कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाऊंगा तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स और ये होगा एक्स, ये ऑब्वियसली हमारा वाई है और ये हमारा एक्स है। और चूंकि हम जानते हैं जब आप इनवर्स लेते हैं तो एक्स एक्सिस पर एंगल नहीं वैल्यूज़ लेंगे, और जैसे ही वैल्यूज़ लेंगे स्टूडेंट्स तो क्या हो जाएगा, जैसे ही वैल्यूज़ लेंगे तो मुझे एक्स एक्सिस पे क्या लेना होगा, माइनस वन, ज़ीरो और वन। क्या आपको बात समझ आई? जल्दी से याद करो क्लास, साइन इनवर्स एक्स अगर आप कैसा बन रहा था, कुछ ऐसा।
सेम कॉस का भी ऐसे ही बनेगा, लेकिन बस इतनी सी बात है कि कॉस जो है वो ज़ीरो पर वन होता है, पाई बाई टू पर ज़ीरो होता है और पाई पर माइनस वन होता है। मतलब मुझे जो तीन पॉइंट्स मिल रहे हैं वो कौन कौन से मिल रहे हैं स्टूडेंट्स? जो तीन पॉइंट्स मिल रहे हैं, पाई पर minus one, pi by two पर ज़ीरो और ज़ीरो पर वन। तो ये जो ग्राफ है स्टूडेंट्स ये कुछ ऐसा सा बनेगा। कहानी खत्म, बड़े ही आसान सी बात है। किसी को ऐसा लग रहा है सर कि ये तो फिर ऐसा भी तो होना चाहिए था सर, ये फिर आगे भी तो ऐसा जाना चाहिए था, वो क्यों नहीं जा रहा है? आपको क्लियर हो रहा है ना? क्योंकि फिर अगेन हम फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन कर देंगे। तो मैंने एक सेगमेंट चुना, सर आपने यही क्यों चुना? ये क्लोज था ज़ीरो के, मतलब ज़ीरो के आसपास था, मैं आगे जाके कोई कॉम्प्लिकेटेड सा सेगमेंट क्यों चुनूँ? जो हम चुनेंगे वो रेंज सॉर्टेड सी होनी चाहिए ना। तो सर जीरो से पाई पास में ही दिख रहा है ओरिजिन के पास, तो मैं ओरिजिन के आसपास वाली तो जोन चुनूंगा। मतलब हम इसे कहते हैं प्रिंसिपल वैल्यू। ये क्या होती है इनके बारे में चिंता मत करो, ये सब मैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions पढ़ाते वक्त बताऊंगा। लेकिन फिलहाल के लिए मैं बस तुम्हें ग्राफ का आइडिया देना चाह रहा हूँ कि ग्राफ कैसा दिखता है। और अगर कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ ऐसा दिखता है स्टूडेंट्स, तो डोमेन क्या होगी? एक्स एक्सिस पे मौजूद सारी वैल्यूज। और एक्स एक्सिस पे क्या क्या मौजूद है क्लास? एक्स एक्सिस पे सर माइनस वन से वन तक मौजूद है वैल्यूज़, और वाई एक्सिस पे ज़ीरो से पाई। तो मैं क्या कहूँगा कॉस इनवर्स एक्स के बारे में students? Sir cos inverse x का जब आप डोमेन देखेंगे, कॉस इनवर्स एक्स का जब आप डोमेन देखेंगे तो वो होंगी माइनस वन से वन, है ना। डोमेन मतलब क्या है स्टूडेंट्स? एक्स की सारी वैल्यूज़, और एक्स की वैल्यूज़ इस बार वाई की वैल्यूज़ हैं कॉस एक्स के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें तो। और अगर मैं आपसे रेंज पूछता है स्टूडेंट्स, तो रेंज क्या होती है भाई? रेंज सर बड़ी आसान सी बात है, रेंज मतलब y की वैल्यूज़, और इस बार y axis पे मैं रीड करूँ तो इधर कुछ नहीं मिल रहा है, ऊपर भी पाई के बाद कुछ नहीं मिल रहा है, बस जीरो से पाई तक मिल रहा है। तो मैं कहूँगा रेंज जो होगी सर वो होगी ज़ीरो से पाई। आई होप बहुत आसान सी ये बातें हैं जो आपको समझ आ रही हैं। चलिए अगर यहाँ तक क्लियर हो रहा है तो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, और अब हम टेन इनवर्स के बारे में बात कर लेते हैं और फिर हम सारे रेसिप्रोकल के इनवर्स की बात करेंगे। तो घबराना मत, आज का सेशन I understand थोड़ा सा शायद हेक्टिक या लेंदी सा अजीब सा लग सकता है, बट चीज़ें सॉर्टेड है। क्या आपको याद है साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ हमने डिस्कस किया था, सेम स्टैंडर्ड ऐसे ही था। कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ हमने डिस्कस किया था। अब सोच के देखो क्लास, टेन इनवर्स में अगर मैं टेन थीटा का ग्राफ आपको विजुलाइज करवाऊँ, अगर मैं आपको याद दिलाऊँ कि टेन थीटा का ग्राफ कैसा होता था, तो याद करो टेन एक्स का जब आप ग्राफ प्लॉट करते थे तो वो कुछ ऐसा सा होता था। बहुत ध्यान से सुनिएगा, है ना। मतलब आपका ये होता था पाई बाई टू, ये होता था माइनस पाई बाई टू, फिर ये होता था थ्री पाई बाई टू, है ना। यहाँ पे कहीं पाई आ जाता था, फिर उधर और चलता था, फिर इधर भी ऐसे आता था, यहाँ पे माइनस पाई आ जाता था, minus three pi by two, मतलब ये होता था पाई बाई टू स्टूडेंट्स, ये ज़ीरो, ये पाई बाई टू, ये obviously minus pi by two, फिर यहाँ पे आता था पाई, ये हो जाएगा three pi by two, right. फिर यहाँ पे जब आप देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस पाई और ये हो जाएगा minus three pi by two, और ऐसी कहानी चलती चली जाती थी, राइट। मैं कहना चाह रहा हूँ कि टेन एक्स एक पीरियोडिक फंक्शन होता था, मतलब वो सेम बात बार बार रिपीट करता था। मतलब जैसा कर्व ये बनता था जैसा कर्व यहाँ बनता था वैसा का वैसा कर्व फिर इस सेगमेंट में भी बनता था। मतलब बहुत एग्जैक्टली मैं उसका रेप्लिका नहीं बना पा रहा हूँ, बट मैं एक आइडिया देना चाह रहा हूँ कि चीज़ ऐसी होती थी। और सेम कर्व सर ऐसा बनता था, मतलब ऐसे सेगमेंट के लिए बार बार ही अपने आप को रिपीट करता था। और सोचो अगर मैं इसका इन्वर्स बनाऊंगा तो मैं इसको ऐसे घुमा दूंगा 90 डिग्री से, और जैसे 90 डिग्री से घुमाओगे सर तो प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, फिर ये सब ऐसे हो जाएंगे। मतलब अगर आपने इसका इन्वर्स बनाया होता तो कैसा बन रहा होता, सोच के देखो स्टूडेंट्स। यहाँ पे ये जो ग्राफ है इसको अगर आप 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट कर दोगे तो कैसा बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, लेकिन फिर ये चीज़ें बदल जाएंगी, फिर वापस ये कुछ यहाँ पे भी ऐसा बनेगा, यहाँ पे भी कुछ ऐसा बनेगा, और वापस फंक्शन की कंडीशन वायलेट हो जाएगी ना, क्योंकि ये जब बार बार रिपीट होगा तो मुझे x की एक वैल्यू के लिए y की मल्टीपल वैल्यूज़ मिलेंगी, तो मुझे फिर इसे रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, इसकी रेंज को कहीं रोकना होगा। तो इसकी रेंज को कहीं रोकने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं टेन इनवर्स एक्स बनाते वक्त बड़ा आसान सा काम करूँगा कि सर मैं इसको माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक लूँगा, नीचे का वैल्यू और ऊपर का वैल्यू हटा दूंगा। सर लेकिन डोमेन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, डोमेन में सर ये माइनस इन्फिनिटी तक भी जाएगा और प्लस इन्फिनिटी तक भी जाएगा। आप समझ पा रहे हो? मतलब अगर मैं टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करूँ तो प्लीज़ ध्यान से समझिए, टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ बड़ा सॉर्टेड सा ग्राफ है, ये होता है जीरो। बट इस बार जो टेन में जो चीज़ें एक्स एक्सिस पे बना करती थी वो अब कहाँ बनेंगी स्टूडेंट्स, वो अब वाई एक्सिस पे बनेंगी, है ना। तो ये वाई एक्सिस पे नेगेटिव पाई बाई टू हो जाएगा और ये प्लस पाई बाई टू। जैसे साइन में हमने माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक लिया, कॉस में हमने जीरो से पाई तक लिया, टेन में हम उसका जो रेंज डिफाइन करेंगे वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक डिफाइन करेंगे, क्योंकि उसके बाद फिर रेप्लिका क्रिएट होगा। तो ये हमारा एक प्रिंसिपल सेगमेंट होगा। और अगर इसमें मैं चीज़ें विजुअलाइज करूँ तो मुझे पता है सर कि माइनस पाई बाई टू पे टेन इन्फिनिटी को अप्रोच करता है, प्लस पाई बाई टू पे टेन मतलब माइनस पाई बाई टू पे माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच करता है, पाई बाई टू पे टेन इन्फिनिटी को अप्रोच करता है, और जीरो पे सर जीरो होता है। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा स्टूडेंट्स, इसका ग्राफ कुछ ऐसा सा बन जाएगा। क्या आपको ये सिनेरियो समझ आ रहे हैं? क्या आपको ये सेंस डेवलप हो रहा है कि ग्राफ्स कैसे प्लॉट होते हैं? और जैसे ही टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ हमने प्लॉट कर लिया तो क्या मैं इसकी डोमेन और रेंज निकाल सकता हूँ? सर अब अगर आप एक्स एक्सिस पे देखें तो आप माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक चल पा रहे हो। तो टेन थीटा, अगर ये हमारा कौन सा एक्सप्रेशन है क्लास, ये हमारा टेन इनवर्स एक्स है, है ना, और ये हमारा एक्स है, मतलब ये आपका वाई है, राइट। तो अगर आप टेन इनवर्स एक्स के ग्राफ की मैं बात करूं तो अगर आप मुझसे पूछते हो सर डोमेन क्या होगा, तो मैं एक्स एक्सिस पे ट्रैवल करूंगा, और एक्स एक्सिस पे जब हमने ट्रैवल किया तो मुझे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक कहीं पर भी ग्राफ अनइंटरप्टेडली मिला, कहीं पे भी ग्राफ ब्रेक नहीं हुआ, कहीं पर भी ग्राफ नॉट डिफाइंड नहीं हो रहा है, तो मैं कहूँगा डोमेन जो है वो होगी सर माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। आप एक्स की सारी वैल्यूज़ ले पा रहे हो। हाँ सर, लेकिन रेंज में क्या हुआ सर, जो रेंज हुआ करती थी, जो x की रेंज हुआ करती थी कि आप सब ले लिया करते थे, तो टेन इनवर्स एक्स की जो वैल्यू होगी, मतलब जो रेंज होगी वो क्या होगी क्लास, इस बार उसे रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा वरना फंक्शन की डेफिनेशन को वायलेट करेगा। तो इस बार जो हमारी रेंज होगी वो होगी स्टूडेंट्स कहाँ से कहाँ तक, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। और क्या मैं माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू को इंक्लूड कर सकता हूँ? Sir minus pi by two पे माइनस इन्फिनिटी हो रहा है, अप्रोच कर रहा है, और ये प्लस पाई बाई टू पे प्लस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, तो वहाँ पे डिफाइंड नहीं है। तो मैं कहूँगा रेंज है sir minus pi by two से pi by two, excluding these two extreme points, क्योंकि इन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है।
आई होप आपको टेन इनवर्स एक्स समझ आया, इसका ग्राफ कैसे बन रहा है, इसकी डोमेन और रेंज हमने कैसे निकाली। क्या ये बहुत बेसिक सा सेंस आपके ब्रेन में डेवलप हुआ है स्टूडेंट्स? क्या आपको समझ आया कि एक्स एक्सेस पे जब हमने इसको रीड किया तो हमको सब जगह दिखा, लेकिन वाई एक्सेस पे सिर्फ मुझे यहाँ से यहाँ तक दिखा, वो भी यहाँ पे मुझे एक्सेस एग्जिस्ट करता हुआ नहीं दिख रहा है और यहाँ भी एग्जिस्ट करता हुआ नहीं दिख रहा है। तो मैंने इसकी रेंज में लिखा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। रेंज क्यों लिखी क्लास? क्योंकि ये वाई एक्सेस है। क्या चीज़ें आपको समझ आ रही हैं? क्या आप इन्वर्स फंक्शन इमेजिन कर पा रहे हैं कि चीज़ें कैसे होती हैं? अगर इतना समझ आया तो हम हमारे रेसिप्रोकल functions के इन्वर्स की बात करेंगे, मतलब हम बात करेंगे cosec inverse x, sec inverse x और कॉट इनवर्स एक्स। तो शुरुआत करते हैं क्लास कॉसेक इनवर्स एक्स से, है ना। इसको देखो ध्यान से, क्या तुम सोच पा रहे हो कि ऐसा क्यों बन रहा होगा? चलो अगर नहीं सोच पा रहे हो तो सोचने की कोशिश करते हैं। सोचने की कोशिश करने से पहले क्या चाहते हो, मतलब मैं क्या बनाऊँ, पहले साइन बनाऊँ, फिर साइन इनवर्स बनाऊँ, फिर कॉस इनवर्स बनाऊँ, या आप सीधे साइन इनवर्स एक्स इमेजिन कर सकते हो? क्या आपको याद आ रहा है साइन इनवर्स एक्स कैसा होता, कैसा होता था? चलो जल्दी से बना देता हूँ मोटा मोटा। हमारा साइन कैसा होता था क्लास, हम लेते थे साइन को कहाँ से कहाँ तक, पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, तो वो कुछ ऐसा सा होता था। लेकिन साइन इनवर्स एक्स में चीज़ें कैसी हो जाती थी क्लास, साइन इनवर्स एक्स में चीज़ें कुछ ऐसी सी ऐसी हो जाती थी, याद आ रहा है ना। ये हमारा क्या हो जाता था, ये होता था pi minus pi by two, ये हो जाता था पाई बाई टू, और ये होता है सर माइनस वन, और ये होता है वन। याद आया आप सभी को? तो सर कॉसेक इनवर्स एक्स कैसा बनेगा? सर कॉसेक इनवर्स एक्स तो कुछ अजीब सी बात होगी सर। कॉसेक इनवर्स एक्स पर जाने से पहले क्या मैं कॉस को प्लॉट कर सकता हूँ? क्या मुझे कॉसेक एक्स का आइडिया लग सकता है? सर आप मुझे अगर कॉसेक एक्स बता दोगे ना तो मैं शायद कॉसेक इनवर्स एक्स बना लूंगा। तो कॉसेक एक्स कैसा होता था क्लास? कॉसेक एक्स याद करो क्लास, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा फंक्शन होता था। जैसे सोचो क्लास, ये आपका साइन इनवर्स एक्स होता था, तो साइन इनवर्स एक्स कैसा होता था कि सर वो जीरो से जीरो से पाई के बीच, जीरो से पाई के बीच एक बार बीच में वन वैल्यू ऑक्यूपाई करता था, फिर उठ जाता था। सिमिलरली जीरो से माइनस पाई के बीच में एक बार माइनस वन तक आता था और बाकी वो नीचे ही गिरा रहता था, याद आ रहा है। फिर सेम ये ऐसे ऑल्टरनेटिवली बनते चले जाते थे, मतलब वो जीरो और पाई पे इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा होता था और माइनस पाई पे भी माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा होता था। ऐसा क्यों होता था क्लास? क्योंकि यहाँ पर साइन जीरो होता था तो कॉसेक इन्फिनिटी होने लगता था। तो सर ऐसा कुछ ग्राफ बनता था कॉसेक का। तो क्या ऐसे ही कुछ बनेगा कॉसेक इनवर्स एक्स का? जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही बनेगा, बट कैसे सोचेंगे, सोचते हैं क्लास। एक बात समझो क्लास, मैं पहले तो इसका वही you know principal value सोचने की कोशिश करता हूँ कि मैं कहाँ से कहाँ तक लूँ ताकि चीज़ें यूनिक हो जाए। मतलब सोचो जस्ट इसको रोटेट कर दूँ और इसका इनवर्स बनाने की कोशिश करूँ तो वो तो फिर कुछ ऐसा सा बन जाएगा ना। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? वो तो फिर कुछ ऐसा सा बन जाएगा, और जैसे ऐसा बनेगा तो फिर से फंक्शन की कंडीशन का वायलेशन हो जाएगा ना, क्योंकि एक्स की सिंगल वैल्यू के लिए वाई की मल्टीपल वैल्यूज मिल रही हैं। तो मुझे उसको फिर रोकना पड़ेगा, कहीं ना कहीं इसको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा। तो मैं रिस्ट्रिक्ट कैसे कर रहा हूँ क्लास? मैं सोच रहा हूँ कि सर ये जो वैल्यू है ये क्या थी सर, माइनस पाई बाई टू, और ये जो वैल्यू है पाई बाई टू। तो मैं इसको माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक ही रखता हूँ, क्योंकि sir minus pi by two से जीरो तक ये कुछ ऐसा है और जीरो से पाई बाई टू तक ये कुछ ऐसा है, और उसमें सारी वैल्यूज इंक्लूड हो गई हैं सर, क्योंकि देखो ये माइनस वन है और ये क्या है, माइनस इन्फिनिटी, और ये क्या है सर वन, और ये क्या है, ये क्या है प्लस इन्फिनिटी। तो मेरे ख्याल से मेरे मेरे हिसाब से तो मैं सारी वैल्यूज़ कवर कर लूँगा अगर मैंने इसको माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच रोका। अब जैसे ही आपने इसको माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच रोका स्टूडेंट्स प्लीज़ ध्यान से सुनिए, तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू जो आपके एंगल हुआ करते थे वो इस बार आपकी रेंज में आ जाएंगे, मतलब वाई एक्सिस पे आ जाएंगे, क्योंकि आप कॉस इनवर्स एक्स प्लॉट कर रहे हैं। और यहाँ पर जो वैल्यूज़ हुआ करती थी, एक बात समझो स्टूडेंट्स, प्लीज़ इस बात को समझो, कॉस इनवर्स एक्स हमेशा वन से बड़ा, मतलब कॉस कॉसेक एक्स जो था वो हमेशा वन से बड़ा और माइनस वन से छोटा होता था। तो जब आप डोमेन की बात करेंगे तो डोमेन में आप हमेशा या तो माइनस वन से छोटा रखेंगे, इस तरफ कर्व एग्जिस्ट करेगा, या फिर वन से बड़ा रखेंगे, मतलब वन के उस तरफ एग्जिस्ट करेगा। एक और बात बड़े ध्यान से सुनिएगा क्लास, ये कहाँ से कहाँ तक एग्जिस्ट करता है इसका ग्राफ? इसका ग्राफ सर सिर्फ कहाँ से कहाँ तक, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक एग्जिस्ट करेगा। मतलब मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए कि सर ये है माइनस पाई बाई टू और ये है sir pi by two. I hope बहुत कंफ्यूजन नहीं हो रही है। और ज़रा ध्यान से देखो क्लास, अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन है तो एक ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। एक ग्राफ कुछ ऐसा इसलिए बनेगा क्योंकि एक बात याद करो क्लास, साइन 90 डिग्री कितना होता है? साइन 90 डिग्री वन होता है, तो कॉसेक 90 डिग्री भी कितना होगा? वन, यानी कॉसेक इनवर्स वन कितना होगा? 90 डिग्री, यानी वन पे मुझे 90 डिग्री दिख रहा होगा एक पॉइंट। लेकिन जैसे ही साइन जीरो होता है तो साइन जीरो होता है, मतलब साइन जीरो जीरो होता है, लेकिन कॉसेक जीरो क्या होगा? इन्फिनिटी होगा। तो कॉसेक इनवर्स इन्फिनिटी जीरो की तरफ जाएगा, मतलब ये ग्राफ जब इन्फिनिटी की तरफ बढ़ेगा तो वो एंगल किसकी तरफ बढ़ेगा क्लास? जीरो की तरफ। क्या आप ये बात इमेजिन कर पा रहे हो? आई होप ये बात डाइजेस्ट हो रही है आप सभी को। सिमिलरली ज़रा सोच के देखो क्लास, यहाँ पर ध्यान से देखो, साइन माइनस नाइन्टी कितना होता है? Sine minus ninety minus one होता है, तो एक पॉइंट मिलेगा माइनस वन पे, क्योंकि कॉसेक इनवर्स मतलब कॉसेक नाइन्टी भी क्या होगा, कॉसेक माइनस नाइन्टी भी क्या होगा, माइनस वन। और एक और बात, साइन जीरो जीरो होता है तो कॉसेक जीरो क्या होगा? इन्फिनिटी। तो कॉसेक इनवर्स में जीरो की तरफ जाने के लिए आपको जीरो की मतलब इन्फिनिटी की तरफ जाने के लिए जीरो की तरफ बढ़ना होगा, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा सा जाएगा। क्या ये चीज़ें आप इमेजिन या विजुअलाइज कर पा रहे हो? I know थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, बट अगर आप वैल्यूज़ को वर्कआउट कर सकते हो तो धीरे धीरे ग्राफ का जो सेंस डेवलप होगा वो आपको बताएगा कि सर जो माइनस नाइन्टी होता है साइन का वो होता है माइनस वन, तो कॉसेक माइनस नाइन्टी भी माइनस वन होगा। पर साइन जीरो जीरो होता है तो कॉसेक जीरो इन्फिनिटी होगा, मतलब कॉसेक इनवर्स इन्फिनिटी क्या होगा? जीरो। मतलब मैं इसको ऐसे कहूँगा कि ये कुछ ऐसा सा बढ़ रहा होगा। क्या आपको एक ग्राफ का थोड़ा बहुत सेंसर डेवलप हुआ? सोचो क्लास, मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, मैंने इसको ऐसा आगे क्यों नहीं बढ़ाया, मतलब मैंने इसको ऐसा और इसको ऐसा क्यों नहीं बनाया, मैंने इसके बाद फिर वापस यहाँ पे कुछ ऐसा और वो सब क्यों नहीं बनाया, क्योंकि उस केस में फिर आप वायलेट कर देते, आप फिर एक लाइन ड्रॉ करते, वो इसको दो बार इंटरसेक्ट कर रही होती और वापस वो वायलेशन होता फंक्शन की डेफिनेशन का। तो मैं पहले तो इसकी पीरियोडिसिटी खत्म करूंगा। जब आप इनवर्स फंक्शन बनाएंगे तो आप हमेशा ये इंश्योर करेंगे कि वाई एक्सिस में रेप्लिका नहीं बन रहे हैं, वाई एक्सिस में इटरेशन नहीं हो रहे हैं। एक्स एक्सिस में जो इटरेशंस हुआ करते थे वो अलाउड थे, क्योंकि यहाँ पे y की सिंगल वैल्यू के लिए x की मल्टीपल वैल्यूज अलाउड हुआ करती थी, बट यहाँ पे ऐसा उल्टा हो जा रहा है।
जो x है वो y बन जाएगा, जो y है वो x बन जाएगा, तो वही फंक्शन की डेफिनेशन को वायलेट कर देगा। इसलिए मैं इंश्योर करूंगा कि कॉसेक इनवर्स x के ग्राफ में चीज़ें कैसी हों। और क्या अगर मैं इस ग्राफ को देखूं तो क्या मैं कुछ कुछ डेवलप कर सकता हूं, कुछ कुछ चीज़ें बता सकता हूं। सर मुझे ये दिख रहा है कि अगर मैंने एक्स एक्सिस पे चलना शुरू किया, अगर मैंने एक्स एक्सिस पे चलना शुरू किया तो मुझे माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन तक ग्राफ दिखा, आई होप आपको भी दिख रहा है। और सर फिर वन से प्लस इन्फिनिटी तक भी ग्राफ दिखा। तो अगर मुझसे कोई पूछता कॉसेक इनवर्स एक्स का डोमेन क्या होता है, अगर कोई मुझसे पूछता कि कॉसेक इनवर्स एक्स का डोमेन क्या होता है, तो मैं कहता सर एक्स एक्सिस पे मैंने माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन ट्रैवल किया, और हाँ सर माइनस वन पे इसका वजूद है, वो minus pi by two value लेता है, तो माइनस वन एग्जिस्ट करता है। और इसके अलावा और क्या होता है सर, सर मैं वन से इन्फिनिटी तक भी रीड कर पा रहा हूँ इस ग्राफ को, तो मैं कहूँगा और कहाँ से कहाँ तक होगा क्लास, वन से इन्फिनिटी तक, ये इसकी डोमेन है एक्स एक्सिस पे सारी वाले। सर वाई एक्सिस पे कैसे हो रहा है सर? सर वाई एक्सिस पे देखें तो माइनस इन्फिनिटी से चलता है चलता है कुछ नहीं मिला, लेकिन माइनस पाई बाई टू से फंक्शन दिखना शुरू हुआ तो पाई बाई टू तक दिखा। तो मैं क्या कहूँगा क्लास, इसकी जो रेंज होगी स्टूडेंट्स, इसकी जो रेंज होगी वो रेंज क्या होगी भाई, इसकी सर जो रेंज होगी वो होगी माइनस पाई बाई टू से pi by two, including minus pi by two and pi by two. But एक छोटी सी गलती कर गए सर आप। सर देखो जीरो पे ये इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, तो जीरो वो पॉइंट है जहाँ डिफाइंड नहीं है। तो बेशक सर आप लीजिए, आप रेंज में लीजिए कहाँ से कहाँ तक, आप ले लीजिए सर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक की वैल्यूज़, लेकिन आप एक वैल्यू हटा दीजिए, कौन सी, ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो नहीं आ रही है सर। आप ज़ीरो कहाँ अचीव कर रहे हो, आप ज़ीरो नहीं ला पा रहे हो। तो क्या आपको ये सोल्यूशन समझ आया कि इसकी रेंज में से हमने ज़ीरो क्यों हटाया? सीधी सी बात थी क्लास, साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है लेकिन कॉसेक ज़ीरो इन्फिनिटी होता है, इसलिए जब रेंज बनेगी यहाँ पर तो उसमें से ज़ीरो हट जाएगा। सेम कहानियाँ हैं अगर आप चीज़ें इमेजिन कर पा रहे हैं, और इनका ओरिजिन वही हमारे स्टैंडर्ड साइन कॉस और टेन है। तो अगर साइन कॉस और टेन पता है ना, तो साइन कॉस और टेन के रेसिप्रोकल कॉसेक सेक और कॉट और इन सब के इनवर्स आप बहुत आसानी से इमेजिन या विजुलाइज कर सकते हैं। पर बेसिक फंक्शनैलिटी साइन कॉस और टेन की पता रखना, वही सबका बेस है, है ना। चलिए अगर मैं यहाँ से आगे बढ़ूँ या यहाँ से वापस पीछे जाऊँ तो मुझे कॉसेक इनवर्स एक्स समझ आया। सिमिलरली क्या मैं सेक इनवर्स एक्स प्लॉट कर सकता हूँ class? Sec inverse x plot करने के लिए हम थोड़ा सा वापस चीज़ों को रिज्यूम करते हैं और हम कोशिश करते हैं समझने की कॉस इनवर्स एक्स, या रादर मैं कहूँगा कि पहले मैं बनाता हूँ कॉस एक्स। क्लास याद करो, मैं तो वो वाला पार्ट बना ले रहा हूँ बस जो हमारे काम का था, और हमारे काम का था सर यहाँ से कुछ यहाँ तक, है ना, मतलब मेरे लिए वो था ज़ीरो, पाई बाई टू और पाई, याद आया आपको, है ना। ये हो जा रहा था वन और ये हो जा रहा था माइनस वन और ये था clearly pi by two. Sir अगर कॉसेक ऐसा होता था तो सर क्या आप मुझे सेक एक्स सिखा सकते हो? सर सेक एक्स भी बड़ा सॉर्टेड सा था। सर सेक एक्स कैसा था, मतलब कॉस को अगर मैं थोड़ा और बना के बताऊं तुम्हें तो ये कुछ ऐसा सा ऐसा सा और ये कुछ ऐसा सा चलता था। तो सर हम कहते थे सेक एक्स में क्या होता है, सर सेक एक्स चलता है, I am really sorry, sec x चलता था सर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, है ना। तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में ये कहीं आता था, फिर ये ऐसा कुछ जाता था, है ना। ऑब्वियसली इन पे वो इन्फिनिटी और इन्फिनिटी को अप्रोच करता था। फिर आप सर पाई बाई टू से आगे जाते थे कहाँ तक, थ्री पाई बाई टू तक, है ना। लेकिन पाई पे वो माइनस वन हो जाता था, तो माइनस वन से नीचे रहता था और इन्फिनिटी तक, माइनस इन्फिनिटी तक जाता था, तो कुछ ऐसा बनता था। और इस बार वापस अगर मैं cosec inverse x, sorry sec inverse x को प्लॉट करना चाहूँ तो मुझे वापस वो प्रिंसिपल डोमेन चाहिए होगा, मुझे वो रेंज चाहिए होगी जहाँ पर मैं उसको रिस्ट्रिक्ट कर पाऊँ। तो मैं कह रहा हूँ सर कि अगर मैं सेक इनवर्स एक्स बनाना चाह रहा हूँ, अगर मैं इंटरेस्टेड हूँ फाइनली सेक इनवर्स एक्स में, तो मैं काम करता हूँ इसको फिर से हैम्पर करता हूँ। तो मैं इसको सर जीरो से पाई तक ही रखता हूँ, मतलब यहीं तक रखता हूँ, और जब यहाँ तक रखता हूँ तो इसका ग्राफ इधर तो मुझे कुछ ऐसा दिखता है और इधर मुझे कुछ ऐसा दिखता है, तो मुझे ये दो सेगमेंट दिखेंगे। क्या आप ये बात समझ पा रहे हैं? तो ये दोनों सेगमेंट बनेंगे कैसे सर, यहाँ पर वो वर्कआउट करने की कोशिश करते हैं। तो पहले तो हमने ये सोचा कि सर जब आप सेक इनवर्स एक्स बना रहे हो तो दो चीज़ें, दो चीज़ें क्या, जो आप वाई एक्सिस पे, जो आप एक्स एक्सिस पे सोच रहे थे कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई तक, तो जीरो से पाई तक ग्राफ तो है सर, तो जीरो से पाई तक आपका ग्राफ बनेगा। लेकिन जो एक्स एक्सिस पे जीरो से पाई था वो सेक इनवर्स एक्स में वाई एक्सिस पर आ जाएगा, तो ये जीरो होगा स्टूडेंट्स, यहाँ कहीं पाई बाई टू होगा और इसके आगे कहीं पाई होगा, और ऑब्वियसली ये ग्राफ चलता चला जाएगा आगे कहीं ना कहीं, मुझे नहीं पता, नीचे कहीं ना कहीं, लेफ्ट हैंड साइड पे कहीं ना कहीं और राइट हैंड साइड पर भी कहीं ना कहीं। आई होप आपको यहाँ तक सारी चीज़ें समझ आ रही हैं। अब मुझे पता है सर, बड़ी आसान सी बात, बहुत ध्यान से सुनना, जो पॉइंट्स मैं बनाना चाह रहा हूँ वो पॉइंट क्या है क्लास, कि ज़ीरो पे ज़ीरो होता है, सॉरी ज़ीरो पे वन होता है, तो मुझे कुछ पॉइंट क्या मिलेंगे क्लास, वन और माइनस वन। लेकिन जैसा हमने पता है कि कॉस जो होता है वो माइनस वन से वन के बीच होता है, तो सेक हमेशा माइनस वन से छोटा और प्लस वन से बड़ा, यानी सेक इनवर्स एक्स में अब अगर मैं डोमेन की बात करूं तो मुझे दो पॉइंट बड़े इंटरेस्टिंग से दिखाने होंगे। वो कौन से दो पॉइंट्स स्टूडेंट्स, एक तो मुझे माइनस वन से डील करना होगा और एक प्लस वन से डील करना होगा। भले माइनस वन से छोटा होगा और प्लस वन से बड़ा होगा, यानी माइनस वन के इधर कहीं ग्राफ बनेगा और प्लस वन के उधर कहीं ग्राफ बनेगा, लेकिन वो ग्राफ यहाँ बनेगा या यहाँ, और ये ग्राफ यहाँ बनेगा या यहाँ, वो डिसाइड करना है। तो सीधी सी बात है क्लास, आप आराम से देख लो, क्लियर सा दिख रहा है क्लास। क्या दिख रहा है कि सर जीरो से पाई बाई टू तक, मैं थोड़ा सा उल्टा सोचने की कोशिश कर रहा हूँ सर, जीरो से पाई बाई टू तक ये क्या होता था, अरे देखो ना, जीरो से पाई बाई टू तक वन से बड़ा, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा और जो यहाँ वाला ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा। लेकिन कैसा बनेगा, मोटा मोटा आइडिया देखने की कोशिश करो कि उसका कर्वेचर कैसा बनेगा। ध्यान से देखो क्लास, ऐसे समझना, थोड़ा सा उल्टा सोचेंगे। उल्टा क्या सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि सोच के देखो, कॉस सेक की जब मैं बात कर रहा हूँ तो कॉस जीरो क्या होता है, वन, घबराना मत, कॉस जीरो क्या होता है वन, तो सेक जीरो भी वन। फिर कॉस नाइन्टी क्या होता है जीरो, तो सेक नाइन्टी क्या होगा, इन्फिनिटी। क्या आपको दिख रहा है? तो सिमिलरली सेक इनवर्स में, मतलब मैं एक्स और वाई को थोड़ा उल्टा तुमसे चाह रहा हूँ कि इमेजिन करो ताकि इनवर्स फंक्शन आप बना पाओ। सिमिलरली सोच के देखो, कॉस पाई माइनस वन होता है तो सेक पाई भी क्या होगा, माइनस वन, लेकिन सेक इनवर्स पाई में ये चीज़ें ऐसी हो जाएंगी। कॉस नाइन्टी जीरो होता है तो सेक नाइन्टी क्या होगा, इन्फिनिटी, तो ये चीज़ें ऐसी बन जाएंगी। तो अगर आप चीज़ें सोचना चाहें तो मैं क्या बोलूँगा सर, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस लाइन तक ये पहुंच नहीं पाएगा, क्योंकि कॉस नाइन्टी जीरो होता है तो सेक नाइन्टी इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, यानी सर जीरो पे कॉस वन होता है तो ये यहाँ से जाएगा इन्फिनिटी की तरफ, और यहाँ पे ये माइनस वन होता है तो यहाँ से माइनस इन्फिनिटी को ऐसे अप्रोच करेगा।
क्या आपको ये functions और इनके ग्राफ समझ आ रहे हैं बहुत इजीली, अच्छे से, इंटरेस्टिंग तरीके से स्टूडेंट्स? और अगर ऐसा कुछ समझ आ रहा है तो क्या यहाँ भी मैं इसकी डोमेन और रेंज लिख सकता हूँ? सर पहले मैं डोमेन लिखता हूँ। तो जैसे ही मैं इसकी डोमेन लिखना जा चाह रहा हूँ या डोमेन लिखने में इंटरेस्टेड हूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं एक्स एक्सिस पे देखूँगा। सर मुझे ग्राफ दिख रहा है, मतलब मुझे ग्राफ दिख रहा है सर माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक, यहाँ तक, और ये पॉइंट क्या है क्लास, माइनस वन। सर मुझे ये ग्राफ भी दिख रहा है कहाँ से, वन से इन्फिनिटी तक, ये दिख रहा है सर। तो मैं कहूँगा डोमेन बड़ी सॉर्टेड सी चीज़ है सर, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन तक, माइनस वन इंक्लूडेड है सर, या फिर आप ले लो क्या वन से इन्फिनिटी तक। मतलब ये बहुत हद तक बिल्कुल क्लियरली कॉसेक इनवर्स एक्स की तरह ही है, क्लियरली सीधी बात है क्लास। लेकिन यहाँ पे रेंज की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, तो रेंज साइन इनवर्स एक्स या rather I would say cosec inverse x की तरह नहीं होगी, क्योंकि रेंज में थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है। साइन में जहाँ हम माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू लेते थे, तो कॉस में हम जीरो से पाई लेते हैं। तो कॉसेक में जहाँ हमारा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू चल जा रहा था कॉसेक में, वहाँ सेक में हमारा क्या चलेगा क्लास, जीरो से पाई। लेकिन फिर से एक कंस्ट्रेंट, फिर से एक प्रॉब्लम जहाँ पे इन्फिनिटी हो जा रहा है वो नहीं लेंगे, यानी रेंज सर सॉर्टेड सी है ज़ीरो से पाई। मतलब मैंने ग्राफ रीड किया तो यहाँ कुछ नहीं मिला, पाई के बाद कुछ नहीं मिला, तो मुझे ग्राफ यहाँ से यहाँ तक मिला, आपको दिख रहा है। लेकिन सर एक जगह प्रॉब्लम आ गई, क्या सर, कि सर पाई बाई टू पे एग्जिस्ट नहीं करता है। तो मैं बोलूँगा रेंज जो होगी सेक इनवर्स एक्स की वो क्या होगी क्लास, वो मैं बोलूँगा कहाँ से कहाँ तक होगी भाई, ज़ीरो से पाई लिख दो पहले, ज़ीरो और पाई इंक्लूडेड है क्या, हाँ सर ज़ीरो पे वन है और पाई पे माइनस वन है, तो ज़ीरो और पाई इंक्लूडेड है। तो मैं कहूँगा सर ज़ीरो से पाई के बीच की सारी वैल्यूज़ एक्सेप्ट, मैंने क्या लगाया माइनस, एक्सेप्ट आप कौन सी वैल्यू हटा दीजिए सर, पाई बाई टू पे डिफाइंड नहीं है तो पाई बाई टू पर ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है। क्या आपको ये समझ आ रहा है कि हम रेंज और कोडोमेन कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं? मतलब अगर सोचो क्लास, फिर से वही बात अगर मैं डिस्कस करूं कि सर क्या प्रॉब्लम हो जाती है अगर आप इसको ऐसा और इसको ऐसा, फिर वापस इसको यहाँ पे ऐसा और ऐसा बनाते चले जाते। आई होप आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे पैरेलल ड्रॉ करते चार पॉइंट आ जाते जो कि क्लियर वायलेशन होता फंक्शन की डेफिनेशन का। तो क्या आपको ये functions, इनके ग्राफ्स और इनकी रेंज और कोडोमेन समझ आ रही हैं कि हम कैसे निकाल रहे हैं? चलिए अगर यहाँ तक समझ आया तो एक और फाइनल ग्राफ हम समझेंगे, इसके बाद हम कुछ क्वेश्चन शुरू करेंगे। तो अगर अब मैं कॉट इनवर्स एक्स की बात करूँ तो कॉट इनवर्स एक्स तो बड़ा सिंपल सा फंक्शन था ना, क्या आपको याद आया? अच्छा चलो मैं याद दिलाता हूँ, याद करो जल्दी से स्टूडेंट्स याद करेंगे। पहले याद करो जल्दी से टेन एक्स, एक तरह का क्विक रिवीजन भी है क्योंकि ये ब्रेन में सेटल्ड रहने चाहिए। तो टेन एक्स को याद करो क्लास, टेन एक्स कैसा होता था सर, कुछ ऐसा सा होता था, मतलब यहाँ पे जीरो होता था, ये पाई बाई टू होता था और ये माइनस पाई बाई टू होता था। मतलब मैं एक ही सेगमेंट बना रहा हूँ, सारे नहीं बना रहा हूँ। तो सर टेन एक्स ऐसा होता था तो कॉट एक्स कैसा होता था सर, कॉट एक्स शिफ्ट हो जाता था। कॉट एक्स कैसे शिफ्ट हो जाता था, कॉट एक्स शिफ्ट, पहले तो इसका फ्लिप हो जाता था, लेकिन फ्लिप होकर वो शिफ्ट हो जाता था। मतलब वो कैसे चलता था सर, वो जीरो पे तो इन्फिनिटी अप्रोच करता था, पाई पे माइनस इन्फिनिटी अप्रोच करता था और पाई बाई टू पे जीरो हो जाता था। बिल्कुल सही बात है सर। तो क्या कॉट एक्स से ही कॉट इनवर्स एक्स बना सकते हैं? आई थिंक बना सकते हैं। तो अगर मैं कॉट इनवर्स एक्स प्लॉट करना चाहूँ तो चीज़ें बड़ी आसान सी हैं स्टूडेंट्स। ये आपका होगा वाई एक्सिस, बस आप इसका कर्वेचर देखने में थोड़ी सी हेल्प ले लीजिए। कर्वेचर कभी कभी समझ नहीं आता है क्योंकि आप एक एक वैल्यू के लिए नहीं देख रहे हो तो आप देख नहीं पा रहे हो कि वो कर्वेचर कैसा बनेगा। बट अगर एक थोड़ा सा नोशन आप याद रखें कि ये हमेशा ओरिजिन के रिस्पेक्ट में सिमेट्रिकल होता है तो आप उस बेसिस पे भी कर्वेचर प्रेडिक्ट कर सकते हो। हालांकि इस बातें पे, मतलब इस पॉइंट पे हम बात करेंगे आने वाले लेक्चर्स के दौरान। फिलहाल एक बस मोटा मोटा मैं आइडिया देना चाह रहा हूँ कि इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्रिक functions होते क्या हैं। इन्हें डिटेल में उस चैप्टर में हम अच्छे से पढ़ेंगे, तो घबराना मत। चलो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कॉट इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसे बनेगा। तो कॉट इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसे बना सकते हैं सर, सोच के देखो। सीधी सी बात है स्टूडेंट्स, मैं क्या करूँगा, मैं जीरो से पाई तक ही रख लेता हूँ क्योंकि फिर वही वापस बातें रिपीट होने लगेंगी, तो पहले तो उसको रिस्ट्रिक्ट करेंगे जीरो से पाई तक। लेकिन अगर इसको मैंने ऐसे घुमाया, इसको अगर मैंने ऐसे घुमाया तो चीज़ें क्या हो जाएंगी क्लास, एक्स एक्सिस पे सब आ जाएगा। मतलब मैं कह रहा हूँ कि जो ये वाई एक्सिस पे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक जा रहा था, अब वो एक्स एक्सिस पे सब आ जाएगा। मतलब इसका कर्वेचर ना सीधा सीधा मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ऐसा बनेगा, मतलब ये ओरिजिन से जाएगा। देखो जल्दी से, क्या आपको दिख रहा है कि थोड़ा सा मैंने उल्टा कर दिया। मैंने उल्टा इसलिए कर दिया क्लास क्योंकि मैंने इसको ऐसे घुमा दिया, जबकि आपको घुमाना कैसे, क्लॉकवाइज 90 डिग्री से। आप हमेशा देखिए क्लॉकवाइज 90 डिग्री से घुमाइए। तो आपको एक छोटा सा चेंज करना होगा। क्या स्टूडेंट्स, छोटा सा चेंज ये होगा कि इसका कर्वेचर कुछ ऐसा सा बनेगा। और सर वाजिब सी बात है, ऐसा ही बनेगा। ऐसा क्यों बनेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि माइनस, आप सोचो ना, जब आप एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड में एक छोटा सा करेक्शन और कर दे रहा हूँ क्लास। यहाँ पे गड़बड़ ये है कि ये उठेगा, ये ऊपर उठेगा क्योंकि आपने इसको रिस्ट्रिक्ट किया है। रिस्ट्रिक्ट कहाँ तक किया है, आपने इसको रिस्ट्रिक्ट किया है जीरो से पाई। आप negative minus pi by two से जीरो तक नहीं देख रहे हो, राइट। तो पहली बात तो ये एक्स एक्सिस के नीचे नहीं आएगा, है ना। और एक्स एक्सिस के अगर नीचे नहीं आएगा तो इसका ग्राफ जो बनेगा वो यहाँ से कुछ ऐसा बनेगा। देखो मैं बताता हूँ, ये होगा जीरो, यहाँ कहीं होगा पाई लेट से, और यहाँ कहीं होगा pi by two. Sir pi by two से तो पास होगा, लेकिन जीरो पे इन्फिनिटी की तरफ जाता है। देखो जीरो पे इन्फिनिटी की तरफ जाता है और पाई पे किस तरफ जाता है, माइनस इन्फिनिटी की तरफ। तो मैं कुछ एक ऐसी लाइन प्लॉट कर लेता हूँ, है ना। तो मुझे जीरो पे इन्फिनिटी की तरफ बढ़ाना है, पाई बाई टू से पास करवाना है और पाई पे माइनस इन्फिनिटी की तरफ बढ़ाना है। तो ये ग्राफ कैसा बनेगा स्टूडेंट्स, ये ग्राफ कुछ ऐसा सा ऐसा सा बनेगा। मतलब मैं जनरली पॉइंट्स की हेल्प ले लेता हूँ, पॉइंट्स बना लेता हूँ और उन पर उनको कनेक्ट कर देता हूँ। बस कर्वेचर कभी कभी कंफ्यूज होता है, कंफ्यूजिंग रहता है। बट एनीवे एक थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आप ये बनाना सीख जाएंगे। सो पॉइंट अगेन बड़ा सिंपल सा है स्टूडेंट्स, क्या मैं इस बार भी डोमेन और रेंज डिफाइन कर सकता हूँ? आई थिंक हमारे लिए डोमेन और रेंज डिफाइन करना वापस से बड़ा आसान है। क्या आप देख पा रहे हो ग्राफ यही है जो हम बनाते आ रहे हैं, जो हम सीखते आ रहे हैं। यानी सीधी सी बात है, पाई बाई टू पे वो जीरो हो जाएगा क्योंकि टेन नाइन्टी इन्फिनिटी होता है तो कॉट नाइन्टी जीरो होगा, यानी कॉट इनवर्स जीरो नाइन्टी होगा। क्या मेरी बातें समझ आ रही हैं आपको? चलिए, तो अगर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ तो मैं डोमेन और रेंज वर्कआउट करने की कोशिश करता हूँ। ध्यान से सुनिएगा क्लास। डोमेन मतलब क्या, फिर से वही बात, डोमेन मतलब सर आप एक्स एक्सिस पे कहाँ से कहाँ तक चल रहे हो, तो आप एक्स एक्सिस पे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जा रहे हो। पूरा ट्रैवल कर पा रहा हूँ क्या? कर पा रहा हूँ। कहीं ब्रेक हो रहा है ग्राफ? नहीं हो रहा है। तो मैं कहूँगा डोमेन सर होगी, क्या होगी भाई, डोमेन होगी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। कोई कंफ्यूजन स्टूडेंट्स? सर रेंज के बारे में क्या ख्याल है? सर रेंज होगी इस बार जीरो से पाई, लेकिन ज़ीरो पे इन्फिनिटी हो रहा है, पाई पे माइनस इन्फिनिटी हो रहा है, तो ज़ीरो और पाई इंक्लूड मत करना सर। तो जब आप रेंज निकालेंगे स्टूडेंट्स, तो रेंज निकालते वक्त बस इस बात का ध्यान रखिए कि आप ज़ीरो से पाई ले लीजिए, लेकिन दोनों वैल्यूज़ इंक्लूड मत करिए क्योंकि वहाँ पर इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी हो रहा है। क्या आपको ये सेंस डेवलप हुआ कि हम चीज़ें कैसे सोच रहे हैं? आई होप यहाँ तक चीज़ें बड़ी आसान हैं और आपको समझ आ रही हैं। तो आई थिंक यहाँ तक चीज़ें हमने वर्कआउट जो की वो सारी चीज़ें आपको समझ आई। अब मैं फाइनली वापस उस चार्ट, उस शीट की तरफ आ रहा हूँ जो हमने इस लेक्चर की शुरुआत में डिस्कस की। तो जल्दी से इस टेबल को समझने की कोशिश करना। देखो क्लास, साइन इनवर्स एक्स याद आया, डोमेन माइनस वन से वन क्यों होगी? Cos inverse x domain obviously minus one से वन होगी, टेन में माइनस इन्फिनिटी, ये सब क्या हुआ करती थी इनकी range sine x cos x tan x की, वो अब क्या बन गई है डोमेन। बिल्कुल सर वही सारी रेंज डोमेन है, तो रेंज जो हुआ करती थी वो डोमेन बन जाएंगी और ये वही है जो एग्जैक्ट ऐसी की ऐसी है। बस जो बदलाव आएंगे, जो परिवर्तन आपको दिखेंगे वो यहाँ दिखेंगे। और यहाँ क्यों दिखेंगे स्टूडेंट्स, क्या आप गेस कर सकते हो कि मुझे यहाँ चेंजेस क्यों दिख रहे होंगे? सीधी सीधी सी बात है क्लास, क्योंकि मुझे रिस्ट्रिक्ट करना होगा वरना फंक्शन की डेफिनेशन वायलेट होगी। तो मैं साइन एक्स को अब जो डोमेन हुआ करता था सारी वैल्यूज़, वहाँ पे रेंज में मैंने सिर्फ एक ही एक सेगमेंट लिया जहाँ पे उसकी यूनिकनेस डिफाइंड रहे, है ना, वो रिपीटेशन ना बने, क्योंकि अब हम रोटेट कर देते हैं एक्स एक्सिस को वाई एक्सिस से और वाई एक्सिस को एक्स एक्सिस से। तो सोच के देखो क्या ये सारी वैल्यूज़ भी वैसी होंगी। एक बार इसे स्टडी करिए और रीड करिए खुद से। देखो मैं एक और तरीके से तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये सारी रेंज में तुम बिना घबराए कैसे सोच सकते हो। मतलब ये थोड़ा सा वल्नरेबल पार्ट है, यहाँ पे थोड़ा सा ना इन्वर्स में जाके हम रेंज थोड़ी सी चेंज कर देते हैं, मतलब एकदम एग्जैक्ट अपोजिट नहीं हो रही है। मतलब जैसे साइन कॉस और इनकी जो नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्रिक functions थे उनकी एग्जैक्ट डोमेन रेंज और उनकी एग्जैक्ट रेंज यहाँ पे डोमेन नहीं बन रही है, थोड़ा सा चेंज आ रहा है। मतलब टू बी वेरी ऑनेस्ट इन सब की जो साइन कॉस टेन हुआ करते थे उनकी रेंज तो एग्जैक्ट वही की वही डोमेन में कन्वर्ट हो गई है, बट उन सबका डोमेन रेंज में कन्वर्ट नहीं हुआ है क्योंकि वो पीरियोडिक functions थे और वहाँ पे पीरियोडिसिटी के कारण अगर मैं इनके इन्वर्स लूँगा तो वो फंक्शन की डेफिनेशन को वायलेट कर देंगे, क्योंकि इस केस में y की मतलब मल्टीपल वैल्यूज़ मिलेगी मुझे सिंगल x की वैल्यू के लिए जब आप इन्वर्स लेंगे। तो हमने डोमेन को रिस्ट्रिक्ट किया, हमने उसको प्रिंसिपल वैल्यू में लेके गए, मतलब उनकी डोमेन को रिस्ट्रिक्ट किया ताकि यहाँ पे इनकी रेंज जस्टिफाई हो सके। मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, मैं इस वाले पार्ट को एक बार फाइनल कॉल दे देता हूँ ताकि मैं याद रखवा पाऊँ तुम्हें कि देखो ऐसा होता है, क्योंकि जब तुम इनको प्लॉट कर रहे होंगे ना, इनको इमेजिन कर रहे होंगे, तो तुम्हारे दिमाग में फाइनल थॉट होना चाहिए कि देखो ये चीज़ें ऐसे हो रही थी, या मोर इंपॉर्टेंटली तुम्हें ये याद रह जाए। तो वो फोटोग्राफिक मेमोरी के बेस पर उन इमेजेस को you know brain में सेटल कर लेना, जो मैं फाइनली अब तुम्हें समझाने वाला हूँ। तो ध्यान से सुनिए क्लास, इस वाले पार्ट को हम समझते हैं। जैसे याद करो, जल्दी से सोचो क्लास, हमारा साइन इनवर्स एक्स क्या होता था? सर साइन इनवर्स एक्स से पहले साइन एक्स की बात करते हैं तो साइन एक्स के बारे में फंक्शन तो बहुत बड़ा सा होता था, मतलब साइन एक्स कैसा होता था, बहुत ज़्यादा आगे ऐसे पीछे जा रहा होता था। बट हमने क्या देखा सर, हमने तो उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया, हमने कहाँ से कहाँ तक रोक दिया उसको। हमने तो बोला सर आप एक काम करो, चलो मैं पहले सारे sine cos tan cos cos x सब बना देता हूँ, ताकि चलो पहले यहीं से शुरू कर लेते हैं, अननेसेसरीली आप और कंफ्यूज हो जाएंगे। तो साइन में हमने क्या किया क्लास, साइन में हमने देखा कि सर साइन में तो आप बस इसको कहाँ से कहाँ तक रख लो, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, मतलब आप सर बस यहाँ से यहाँ तक रखना, आप यहाँ से यहाँ तक रखना। मतलब साइन में हमने कहाँ से कहाँ तक सोचा सर क्लास, बस यहाँ से यहाँ तक। ऑब्वियसली मैं साइन इनवर्स का ग्राफ नहीं बता रहा हूँ, बस मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि हमने इसका ये वाला पार्ट लिया है, तो तुम्हें याद रहेगा कि हम कौन सा हिस्सा ले रहे हैं। हम कौन सा हिस्सा ले रहे हैं class, minus pi by two से पाई बाई टू, मतलब जब साइन इनवर्स बनाएंगे तो ये जो साइन का डोमेन था वो वहाँ पे रेंज बनेगा। सेम अगर मैं कॉस की बात करूँ तो क्या आपको कॉस फंक्शन याद है स्टूडेंट्स? कॉस होता तो काफ़ी कुछ है, पर हमने कॉस का भी कौन सा हिस्सा लिया, याद करो स्टूडेंट्स, जब हमने कॉस के एक अलग सेगमेंट की बात की तो हमने कौन सा लिया क्लास, जीरो से आई थिंक पाई, है ना। देखो जल्दी से यहाँ पे रेंज क्या है, जीरो से पाई। तो मैं इस कॉस में जब लूँगा तो वो मैं लेता हूँ जीरो से पाई, मतलब मैं कॉस का ये वाला हिस्सा ले रहा हूँ। इन बातों को प्लीज़ याद रखिएगा, ये मेथड्स को याद रखिएगा, है ना। तो ये हमारे साइन और कॉस हो गए। सिमिलरली अगर मैं देखूँ आपके सामने तो दो और देख लेते हैं और दो और देख लेते हैं। अब हम देख लेते हैं जल्दी से टेन और कॉट, है ना। तो हमारा टेन कुछ ऐसा होता है और कॉट कुछ ऐसा होता है। पूरा ग्राफ नहीं बना रहा हूँ, बस ध्यान से सुनना। टेन कैसा होता है क्लास, ये पूरा ऐसा चलता चला था बार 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 बार। तो मैंने टेन का सिर्फ यही हिस्सा लिया, कहाँ से कहाँ तक students, minus pi by two से पाई बाई टू तक का, बस यही हिस्सा लिया। तो मैं इसको हाईलाइट करके नहीं बता रहा हूँ। कॉट में चीज़ें कैसे होती थी क्लास, याद करो, वो ग्राफ हमारा कुछ ऐसा बनता था, याद आ रहा है आपको? जल्दी से सोचो, आपको याद आ रहा होगा। आई थिंक कॉट का जो हमारा ग्राफ बनता है वो कुछ ऐसा सा बनता है, आई एम रियली सॉरी, इसका अपोजिट बनता है, इसका एग्जैक्ट इमेज होता है वो, तो वो कुछ ऐसा सा बनता था, है ना। लेकिन वो ज़ीरो मतलब वाई एक्सिस के इस तरफ होता था, तो वो यहाँ से ज़ीरो से कहाँ तक जाता था, पाई तक। तो याद करो क्लास, यहाँ पे जो इनके डोमेन हुआ करते थे ये वाले सेक्शन कौन कौन से, टेन में तो वो हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू और कॉट में हो जाएगा जीरो से पाई। आई होप आपको दिख रहा है कि हमने इन्हीं सेक्शन को लिया। इनके रेप्लिका वापस होते हैं, याद है ना, यहाँ पे भी होता है, यहाँ पे बनता है, फिर वो बनते चले जाते हैं। सेम ये बार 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 आगे और पीछे बनता जाएगा, बट हमने ये वाला सेगमेंट लिया, मतलब हमने कौन से सेगमेंट में डिफाइन किया इसे, मैं फिर से अगर आपको दिखाऊं तो हमने सिर्फ यही सेगमेंट में डिफाइन किया, pi by two minus pi by two से पाई बाई टू और जीरो से पाई। इसके आगे और पीछे वाले हिस्से हमने नहीं लिए। और फाइनली अगर मैं फाइनल सेक्शन की बात करूं, आपके कॉसेक इनवर्स एक्स और सेक इनवर्स एक्स के लिए अगर हमने जाने की सोची तो मैं आपको बता देता हूं कि कॉसेक एक्स में हमने क्या ढूंढा और हमने सेक एक्स में क्या ढूंढा, है ना। कॉसेक एक्स और सेक एक्स में हमने क्या देखा, तो सर कॉसेक साइन का ही रेसिप्रोकल है, तो कॉसेक बड़ा सॉर्टेड सा था, जैसे माइनस वन से वन होता था, फिर ये होता था माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, फिर ऐसे कहानी चली जाती थी। तो याद है आपको ये कुछ ऐसा बनता था। फिर पाई बाई टू से थ्री, मैं शायद सही नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मैंने ये कॉस का बना दिया, I am really sorry, ये कॉस का होता है स्टूडेंट्स, इसमें छोटा सा एक करेक्शन कर लीजिए। वैल्यूज़ तो ये रख लो, मतलब यहाँ पे इसको लिखने में कोई बुराई नहीं है, बस ऐसा है कि ये पाई बाई टू से पाई तक में ऐसा होता था, याद करो ऐसा होता था, मतलब एग्जैक्ट ऐसा नहीं बना रहा हूँ मैं, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट जैसा फंक्शन दिखता है वैसा नहीं बना रहा हूँ। सेम you know zero से माइनस पाई तक ये कुछ ऐसा होता था, याद करो, माइनस वन से छोटा होता है और ऐसे रेप्लिकेट होते चले जाते हैं, ऐसे बहुत सारे बनते हैं। बट हमने कौन सा सेक्शन उठाया स्टूडेंट्स, हमने एक खास सेगमेंट उठाया, कौन सा, इसकी आई थिंक जो हमने देखी थी वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू ही होती थी साइन की, जो अगर मैं याद करूँ, और कॉस में जीरो से पाई हो जाएगी, बिल्कुल सही, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू और ये जीरो से पाई। लेकिन बीच में एक हिस्सा छूटेगा क्लास, क्या आपको याद आ रही है? एक हिस्सा कौन सा छोड़ देंगे हम, क्योंकि समझो बात को, अगर मैंने माइनस पाई बाई टू से pi two, pi by two तक डिफाइन किया तो जीरो पे तो डिफाइंड ही नहीं है ना, क्योंकि देखो इतना हिस्सा मैंने लिया था और इसका इतना हिस्सा मैंने लिया था, तो यहाँ पे तो ये फंक्शन एग्जिस्ट ही नहीं करता है ना, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी ऐसे वर्ड्स को या ऐसे नंबर्स को अप्रोच करता है। सेम अगर मैं सेक एक्स प्लॉट करना चाहता तो अगर मैं कॉसेक वाले फंक्शन का ये जो रेसिप्रोकल है इसको मैं प्लॉट करूँ तो एक ऐसा होता है क्लास, जीरो जाता है, फिर पाई बाई टू जाता है, फिर पाई जाता है, है ना। Similarly minus pi by two जाता है, फिर यहाँ पे क्या जाता है, माइनस पाई जाता है। तो हमने देखा ये कैसे होता है क्लास, ये ज़ीरो पे तो वन हो जाता है, तो ये कुछ ऐसा सा होता है, है ना। फिर यहाँ पे कुछ ऐसा सा बन रहा होता है, फिर यहाँ पे भी कुछ ये माइनस पाई पे है ना, तो मेरे ख्याल से बिल्कुल सही, यहाँ पे कुछ मैं करेक्ट कर रहा हूँ ना, फिर यहाँ पे कुछ ऐसा सा बन रहा होगा, ऐसे बहुत सारे फिर इधर उधर बनते जा रहे होंगे। मेरा कंसर्न था कि मैं कहीं एक जगह ढूंढूँ, तो मैंने सर ढूंढा कि मैं काम करता हूँ इसको यहाँ पे रोक लेता हूँ। मैं कहाँ पे रोक लेता हूँ, मैं सर इसको ज़ीरो से पाई के बीच रोक लेता हूँ। तो यहाँ पे इन्फिनिटी और यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा था, तो मैंने बोला कि सर ज़ीरो से पाई तक लिया तो ज़ीरो से पाई तक, पाई बाई टू तक ये ऐसा गया है ना, और पाई बाई टू से पाई तक ये कुछ ऐसा गया, और यहाँ पे आके मैंने इसको रोक दिया। तो फाइनली अगर मैंने इसको सोचने की कोशिश की तो इसका ज़ीरो से पाई तक जाता है except pi by two. I hope आपको ये सारी बातें याद हैं। इस टेबल में आई थिंक अब कोई कन्फ्यूजन नहीं है और अब आपको आसानी से समझ आ रहा है कि कॉसेक इनवर्स एक्स जीरो से पाई सॉर्टेड सा, tan inverse x pi by minus pi by two से पाई बाई टू, कॉट जीरो से पाई। लेकिन यहाँ पे हम कहाँ छोड़ देंगे क्लास, जीरो पे स्किप करना पड़ेगा क्योंकि नॉट डिफाइंड है, और यहाँ पाई बाई टू पे स्किप करना पड़ेगा क्योंकि नॉट डिफाइंड है। क्या आपको इन सबकी रेंज समझ आई जो हमने इनके ओरिजिनल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से डिराइव की, पीरियोडिसिटी स्किप की हमने। सो इस तरह से हम फाइनली सारे inverse circular function, inverse trigonometric functions को भी वर्कआउट कर सकते हैं। काम की बात यह थी, अभी तक हमने सारे स्टैंडर्ड functions पढ़े, फिर हमने ट्रिग्नोमेट्रिक functions पढ़े, उनकी डोमेन और रेंज देखी उनके ग्राफ्स के थ्रू, फिर हमने इनवर्स को देखा नॉर्मल functions की हेल्प से। आई होप यहाँ तक आपको सारे ग्राफ, डोमेन, रेंज, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्लियर हैं। अब नेक्स्ट प्रेजेंटेशन, जो नेक्स्ट हम लेक्चर लेकर आएंगे, उस नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इन पर बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चंस। तो नेक्स्ट लेक्चर को आप नाम दे सकते हो प्रैक्टिस लेक्चर भी, क्योंकि जितना अभी तक सब कुछ पढ़ाया है वो मैं अगले क्वेश्चन, अगले, अगले लेक्चर में डिस्कस करने वाला हूँ। ऑल्दो इन सब की डीपीपी अलग होगी, वो डीपीपी ऑब्वियसली एक्सटेंसिव डीपीपी होगी जिसमें हम और डिटेल में हर कंसेप्ट को जेई लेवल पर लेके जाएंगे, क्योंकि डीपीपीज में क्वेश्चन हम अच्छे रखेंगे। तो आप ये बात मत मान के चलिएगा कि मैं बहुत ईजी एनसीईआरटी या eleventh and twelfth board level के एग्जाम क्वेश्चन रखने वाला हूँ। हम ऑब्वियसली जेई लेवल के क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि अगर हम अभी से वो क्वेश्चन करेंगे तो आपका अभी से एक सेंस डेवलप होगा कि हम करें। बट इनिशियली एक बात समझो, अगर आप अभी कंफर्ट जोन से बाहर आ रहे हो, अभी तक आप बहुत सिंपल से क्वेश्चंस करते आ रहे थे, तो जैसे ही JEE Maths लेवल के आप क्वेश्चंस करना शुरू कर दोगे तो आपको थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा अपने आप को, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल, अनईज डेवलप होगा कि सर ये क्या करवा रहे हो, तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। मतलब शायद ये थॉट आए कि सर बहुत टफ चीज़ें हो रही हैं, बहुत डिफिकल्ट हो रही हैं, बट ये शुरुआती कुछ दौर है, ग्रेजुअली आप कंफर्टेबल होने लगेंगे, आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंसेप्ट पता चलने लगेंगे और जितना ज़्यादा पता चल जाएगा उतना ज़्यादा आप आसानी से समझ पाएंगे। तो थोड़ा वक्त दीजिए, हमेशा चीज़ें शुरुआत में बहुत टफ लगती हैं क्योंकि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आ रहे होते हैं, बट एक बार अगर आपकी रिदम बन जाती है ना तो यकीन करिए चीज़ें आसान हो जाती हैं, आपका रूटीन वो बन जाती है, आपकी हैबिट वो बन जाती है। तो वक्त दीजिए, पेशेंस के साथ बने रहिए। और जो आप पैशन अभी दिखा रहे हैं, जो कमेंट्स में मुझे आजकल दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस डिमांड कर रहे हैं, निश्चिंत रहिए, हम वही लाने वाले हैं। तो इसका जो अगला लेक्चर आएगा, अभी तक हम ऑलमोस्ट सारे functions कर चुके हैं, अब इन पर कुछ क्वेश्चंस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और इस टॉपिक को, मतलब फंक्शन खत्म नहीं हो रहा है, ना ही सेट्स रिलेशन टर्मिनोलॉजी खत्म हुआ है, इस, इस पर्टिकुलर सब टॉपिक को, मतलब चैप्टर चल रहा है, चैप्टर जारी है और ये बहुत लंबा जाने वाला है, लेकिन ये जो सब टॉपिक है हम इसे ख़त्म करेंगे अगले चैप्टर में कुछ क्वेश्चंस के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। आई होप आपको पता है ये सारे ग्राफ्स, आई होप आपको अब बहुत अच्छे से समझ आई ये ऐसा क्यों हो रहा है, क्या चीज़ें कैसी हो रही हैं। So with that I hope आप जानते हैं that W W W dot magnet brains dot com हमारी वेबसाइट है, जहां पर जाकर आप सारी चीज़ें सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हैं। And along with that I hope you know कि आपको अगर IIT-JEE के लेक्चर्स देखने हैं तो आप IIT-JEE सेगमेंट पर क्लिक करिए, सारे फैकल्टीज़ आपके आशीष सर, अभिषेक सर और मैं, हम तीनों मौजूद हैं। आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने सेक्शन के, अपने सब्जेक्ट के लेक्चर्स ओपन हो जाएंगे। वो सारे lectures chapter wise properly organised हैं, तो सारे चैप्टर्स, उनके D P Ps, D P Ps के वीडियो सोल्यूशन, सब कुछ, सारे टॉपिक्स के वीडियो, सब कुछ यहाँ मौजूद हैं। आई होप आप जानते हैं कि हम एक हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है और इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर पढ़ाते हैं। And along with that obviously, so यहाँ पर जब आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे तो वीडियो लेक्चर्स नहीं ओपन हो जाएंगे, या तो आप चाहें तो वेबसाइट पर या फिर आप चाहें तो आप यूट्यूब पर जाकर भी सेम चीज़ें देख सकते हैं, सारी चीज़ें वहाँ मौजूद हैं। So one final thing I want to convey और आई वांट टू कम्युनिकेट कि magnet brains IIT-JEE module, ना सिर्फ IIT-JEE मॉड्यूल बल्कि Magnet Brains के सारे प्रोग्राम, सारे कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, सब कुछ फ्रीली अवेलेबल हैं, everything is free of cost. तो इन वीडियोस को ज़रूर लाइक करिए ताकि हम अप्रिशिएटेड फील करें और इसी पैशन, इसी मोटिवेशन के साथ आपके लिए सारी चीज़ें क्रिएट करते रहें। एंड ऑफ कोर्स सब्सक्राइब करके रखेंगे तो जो भी हम नई नई चीज़ें वक्त वक्त पर लाते रहते हैं आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे और आपको चीज़ें पता चलती रहेंगी। नॉट जस्ट दैट, अगर आप शेयर करेंगे इसे अपने उन लोगों के साथ या उन दोस्तों के साथ जिन्हें ऐसे ज़रूरी मॉड्यूल की ज़रूरत है, तो प्लीज़ उनसे ऐसे मॉड्यूल को शेयर भी करिए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह के फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम का फ़ायदा उठा पाएँ। With that, we are calling it a day. Thank you so much.